हेलो फ्रेंट्स अगर आप TGT-Aspirant हैं और TGT के साथ साथ आपका जो टार्गेट है वो LT, NVS और KVS है तो फ्रेंट्स आपके सलवस में Milton definitely होगा और अगर नहीं भी है तो contemporary writer के रूप में आपको Milton पढ़ना ही पढ़ना पढ़ेगा तो फ्रेंट्स आज का जो लेक्चर है हमारा यह complete John Milton आपको यहां मिलने वाला है everything from the author you will get here यहां आपको जो मिलेगा author की biography, biography के साथ साथ आपको यहां important works, important quotations और important point wise questions आपको हैं मिलने वाले सारी important works की आपको summary मिलेगी और फ्रेंट्स यह जो lecture है पूरा यह बड़ा ही important है इस lecture को देखने के बाद आपको कुई भी question Milton से नहीं बचेगा यह मैं दावे के साथ आपको कह सकता हूँ लेकिन आपको एक promise करना होगा कि आप lecture पूरा देखेंगे आप lecture पूरा देखिए और मैं sure करता हूँ आपको कि आपको मिल्टन पर और कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पढ़ेगी लेक्चर फ्रेंट्स लेंदी है प्रेंस आपको बनाए रफना होगा लेकिन लेक्चर को पूरा देखेंगा तो चलिए फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं हेलो फ्रेंट्स TGT English के लिए कि मαस स्टार्ट करते हैं मिल्टन की बाइगरेफी इनके इंपर्डेंट वर्क से और ओतरस पर कंप्लीट आपको material मिलने वाला है कि तो चलिए फ्रेंट्स आज बायोग्री को स्टार्ट करते हैं कि पिल्ट्स龍 tutorial बिएग्ाई थे अगर बात करें तो मिल्टन का जो बर्थ ह 24 यानि 1644 में विली, clear friends, birth 60-08 और कहां पैदा होए friends, born in Brad Street, London. Clear friends, चलिए, birth अगर 16-08 है तो death की भी बात कर लेते हैं, death हुई इनकी friends, 16-74, यानि 1674 में, and died of gout. और gout कहते हैं, friends, गठिया को, miss, गठिया की विमारी थी, gout, gout चे इनकी death हो गई, और वो भी 1674 में, buried in St. Giles, Cripal Gate, कहां दप्राएं गया, buried at St. Giles, Cripal Gate. ये church थी, friends, St. Giles, और St. Giles कहां थी, ये, Cripal Gate में थी, तो Cripal Gate में जो, इनको क्या किया गया, दफनाया गया, इनके जो father थे, father का नाम था, friend, john milton, means, जो author का नाम था, वो ही नाम father का था, जोन, मिल्टन, और जो, जोन, मिल्टन थे, वो क्या थे, friends, a scribe owner, और you can say notary, वो scribe owner थे, और जिसको आप संपली notary कहते हैं, वो क्या थे, friends, notary थे, clear भी बात, जो mother थी, mother का नाम था, friends, Sarah Jaffrey, Sarah Jaffrey, clear है, friends, john milton को एक nickname तिया गया, और उनको क्या कहा जाता था, the lady of Christ कहा जाता था, और वो क्यों कहा जाता था, क्योंकि उनके जो hair थे, वो brown थे, और fair complexion था, साफ सुथरा रंग, और सुंदर से घूराले brown जो hair थे, और इसलिए उनको जो nickname दिया गया, वो क्या दिया गया, lady of Christ, clear, friends, Christ, because of his brown hair and fair complexion. clear हुई बात, milton की बात करें, तो milton इक puritan थे, milton was a puritan, clear, friends, 16, अच्छा, अगर studies की बात करें, तो उनकी जो study हुई है, वो कहां हुई, studied Christ College, Cambridge, कहां पढ़ें, friends, ये, Christ College, Cambridge में, और, friends, इन्होंने जो अपना बिये किया, वो किया, friends, 16, 29 में, यानि 16, 29 में भी ये किया, और M.A. जो किया, 16, 32, 16, 32 में इन्होंने M.A. किया, clear, friends, चलिए, एक glance all डाल लेते हैं इस पे, 16, 28 में, bond पैदा हुए, कहां, bread street, London में, died of gout, gout से मर गए, 1674 में, buried हुए, sent guiles, cripple gate, father John Milton थे, a notary or sky winner, mother Sarah Jeffrey, lady of Christ कहा जाता था, गुग्राले बाल, सुन्दर बाल, और साफ सुत्रा रंग के, होने के कारण, एक Puritan थे, Christ College में पढ़ाई हुए, Cambridge में, BA 1629 और M.A. 16, 32 में किया, clear, friends, और स्कूल में ही, उनका एक close friend रहा, और कौल रहा, फ्रेंड्स, Charles Diodati, closed friend, Charles Diodati, clear, friends, जब वो Cambridge में पढ़ाई थे, तो Cambridge में पढ़ाई के दोरान ही, उन्होंने बहुत सारे Latin verse लिखे, और Latin verse लिखने के साथ, friends, Latin prolusions लिखे, और prolusions क्या होते, प्रोलिशंस होते हैं, public speech made by students, students जो public speech देते हैं, वो इन्होंने लिखी, और इसको technically क्या कहा जाता था, prolusions, clear, friends, तो एक पॉइंट और बन जाता है, एड़ केंब्रीज, he wrote, many Latin verse, and और Latin verse के साथ, क्या बता है, Latin prolusions, और prolusions क्या होते हैं, चलिए इस पॉइट को भी नोट कर लीजिए, prolusions, prolusions क्या होते हैं, friends, यह होते हैं, public speech made by students, बात क्लिएर हुई, चलिए, इसके बात, friends, बात करते हैं, 1643, 1643 में, he married Mary Powell, Mary Powell से, इनकी शादी हुई, 1643 में, clear, friends, 1634 में, 1634 में, wrote the mask of commerce, mask of commerce लिखी, and 1637 में, 1637 में, wrote Lycidas, Lycidas, के लिए, friends, Lycidas क्या है, a Monody on the death of his college friend, a Monody on the death of his college friend, एक शोगी थे, लाइसी दास, जो उनका एक college friend था, उसकी death पर है, और वो कौन था, Edward King, Edward King की death पर क्या है, एक Monody है, conference, Lycidas, चलिए, लाइसी दास की अगर बात हो रहे है, तो एक पोइंट और निकल कर आता है, कि जो लाइसी दास है, वो उनकी last horse and poem है, his last horse and poem, कि यह फेंट और horse and poem क्या है, एक चुल में जगे थी एक horse and जहां वो रह रहे थे, तो horse and में रहने के दुरान उन्होंने जो works लिखे, वो horse and works रहे जाते हैं, क्लियर, 1644 में एक important work और आया इनका, और वो क्या था, फ्रेंट्स, aeropagy tikka, aeropagy tikka, aeropagy tikka क्या था, और फ्रेंट्स, यह एक्चुल में जो address किया गया, aeropagy tikka, यह किसको address किया गया, यह किया गया, पार्लियमेंट, पॉर फ्रीड़म उफ्रेस, पॉर फ्रीड़म उफ्रेस, clear, close friend रहा फ्रेंट्स, चार्ल्स डियोरेटी, और जब वो Cambridge में रह रहे थे, उसी दोरान उन्होंने कुछ Latin verse लिखे, यानि जादा तर Latin verse लिखे, और Latin verse के साथ साथ, प्रॉल्यूजन्स लिखे, प्रॉल्यूजन्स क्या होती हैं फ्रेंट्स, पब्लिक स्पीच होती हैं, जो स्टुडेंट्स देते हैं, clear, इसके बाद 1643, देखे, marriage पहले आ गई है, यह सन पहले आ गई है, इसमें गन्फ्रूज मत होना, 1643 में married Mary Powell, 1634 में mask of commerce लिखी, 37 में lycidas लिखी, किसकी death पर लिखी फ्रेंट्स, Edward King, जो इनके फ्रेंट्स थे, एक college फ्रेंट्स थे, उनकी death पर lycidas लिखी, clear friends, और lycidas के बाद, lycidas कहीं जाती है, उनकी last portion poem, और address, उन्होंने की, जो पार्लियमेंट थी, इंग्लेंट की, उस पार्लियमेंट को, एड्रेस करते वे, उन्होंने एक जो pamphlet लिखा, और वो क्या था, aeropazity का, और friends, वो एक्च्वल में, जो freedom of praise थी, freedom of praise पर लिखा गया, clear, जब और detail में तब discuss करेंगे, जब हम aeropazity को particular, हम discuss करेंगे, clear friends, तो चलिए, note कर लिजे रहे, 1649, 1649 में वो हो गए, became secretary, foreign secretary हो गए, to the commonwealth, 1649 से लेकर, और 1660 तक का जो period रहा है, वो commonwealth period रहा है, यह मैं लिख देता हूं इसको, 1649 से लेकर, 1660 तक, the commonwealth period, और इस हिस्टरी में इसको, commonwealth age के नाम से भी, जाना जाता है, clear friends, तो 1649, 1660 में क्या बना दिया गया है, इनको became foreign secretary, to the commonwealth, जाना जाता है, जाना जाता हूं जाता हूं जाता हूं जाता हूं जाता हूं जाता हूं, commonwealth, clear friends, यानि foreign secretary ये बन गए, 1649 में, इसके बाद friends, 1650, lost the sight of his one eye, यानि 1650 में क्या हुआ इनकी जो आँख थी, उसमें एक आँख की रोश्णी complete चले गई, बात clear हुई, चलिए, इसके बाद friends, क्या हुआ, the defense of English people, the defense of English people, एक दूसरा वर्क था इनका, और वो जो वर्क था, वो जब इन्होंने लिखा, तो उसको लिखने के बाद ये पूरी तरह से अंधे हो गए, clear friends, 1652 में completely blind हो गए थे, the defense of English people, the defense of English people resulted in total blindness, और एक्च्वर में बिमारी लग गई थी इनको, उसकी वज़े से इनका जो वीजन था, जो आईसाइड थी, वो धीरे-दीरे गिर रही थी, doctors ने कहा कि जो आप hard work कर रहे हो, इसको आप कम कर दो, लेकिन इन्होंने इस बात को नहीं माना, और फ्रेंट्स इन्होंने खुद स्विकार किया है, कि rarely before midnight is left, कि जो काम करते थे वो कि, कभी मुश्किल से ही वो midnight, आदी रात से पहले वो सोय होगी, इतना hard work वो करते थे, और अब जब hard work कर रहे हैं, writing का ही काम है author को, और तो कोई काम नहीं है लिखने पढ़ने का, तो उसी से इनका जो vision है, वो दीरे दीरे गिरता चला गया, clear friends, और 1650 में एक आग की रोश्णी चली गई, और 1652 में, अगर हम बात करें, 1652, 1652 में, he became total blind, became total blind, अब देखे, 1608 में जो author पैदा हुआ हो, और 1652 में वो अंधा हो गया पूरी तरह, और यानि, at the early age of 44, 44 साल की उम्र, कोई जादे नहीं होती, 44 साल की एज में ही author पूरी तरह से अंधे होती है, प्रिंट 1653, 1653, पावरे में अंधे होए, और 1653 में, मैरी पावल, मैरी पावल कौन थी? His first wife, उसकी जो पहरी वाइफ थी, उसकी डैथ हो गई, डाइट, पाद के लिए रहे यहां तक, देखे, क्या-क्या था, 1649 से साट तक, common wealth period start हो गया था, और 1649 में ही, इनको common wealth होते ही, foreign secretary बना दिया गया, 1650 में, एक आप की रोशनी चले गई, और जो the defense of English people था, resulted in total blindness, clear, 1652 में total blind हो गए, और 1653 में 1653 में, his first wife, Mary Powell, died, friends, overall author ने three times marriage की, तीन बाहर इनोने शादिया की, first wife इनकी Mary Powell थी, 1657, 1657 में, he married Catherine Woodcock, Catherine Woodcock से इनोने शादिया की, married, Catherine Woodcock, clear friends, in 1657, he married Catherine Woodcock, and 1663 में, 1663 में, उनकी थार्ड मैरीश थी, है married Elizabeth Mincer, Elizabeth Mincer, मास्टर्पीस, और थार्थी फ्रेंट्स, Elizabeth Mincer, और 1667 में, इनका जो, मैंगना कार्टा है, इनका जो, you can say, not मैंगना कार्टा, बट मास्टर्पीस, मैंगनम ओपस, जिसको हम कहते हैं, वो 1667 में, यानि परड़ाइज लॉस्ट है, वो पब्लिश हुआ, Paradise Lost, Poverest, के लिए फ्रेंट्स, इनका अगर, Alma Mater आ जाता है, कहीं आप से पूछ लिया जाता है, ओथर का Alma Mater क्या था, तो Alma Mater क्या था फ्रेंट्स, वो था Christ College Cambridge, और Alma Mater किसे कहा जाता है, प्रेंट्स, Alma Mater कहा जाता है, किसी भी ओथर की, जो उसका, Study Place रहा है, यानि जहां उसने Study की है, जहां वो पढ़ा है, वो क्या कहा जाता है, वो Alma Mater कहा जाता है, प्रेंट्स, इनको Greatest, English Author कहा गया, और वो किसने कहा, William Haley, William Haley ने इनको, Greatest English Author, यानि सबसे महान, English Author कहा जाता है, इनको, Called By, किसने कहा फ्रेंट्स, एक ओथर रहे हैं, William Haley, William Haley, William Haley ने इनको, Clear Friends, जो Samuel Johnson रहे हैं, उन्होंने परड़ाइज लॉस्ट को, ये कहते हुए, कि अपोएम, विच विद रेस्पेक्ट टू डिजाइन में, क्लेम दा फर्स्ट प्लेस, कि जिसको हम रेस्पेक्ट के साथ, जो क्लेम करती है, परड़ाइज लॉस्ट, की बात करें, परफॉर्मेंस के रेस्पेक्ट में, इसको सेक्ड प्लेस पर रखा जाना जाए, ये किसका स्टेट्मेंट था, ये था डॉक्टर जॉन्सन का, या जिसको सैमूल जॉन्सन भी कहते हैं, प्रेजड पैरड़ाइज लॉस्ट, और क्या प्रसंद सा की उन्होंने पैरड़ाइज लॉस्ट की, की ऐसे पोयम, की पैरड़ाइज लॉस्ट एक ऐसी पोयम है, विच विद रस्पेक्ट टू डिजाइन, की जो डिजाइन जो है, डिजाइन में, क्लियर, में क्लियम, दा फास्ट प्लेस, जिसको डिजाइन में, कौन सा क्लेब रखा जाँ, कौन सा प्लेस रखा जाना चाहिए, लें दा फर्स्ट ब्लेस, एंड विद रिस्पेक्ट टू पर्फोर्मेंस, और अगर पर्फोर्मेंस की बात करें, तो पर्फोर्मेंस में, दस सेकेंड, यानि ऐसी एक्सार्टेड पीए पोएम थी एक्सार्टेड इपिक था यानि ग्रैंड इपिक था कि इसको ग्रैंड इपिक था इतरह ग्रैंड इपिक था कि इसको फर्स्ट सेकंड प्लेस मिलता है मात क्लियर है एक डम तो फेंड्स ये तो हमने इसके author की biography discuss की, इसके बाद हम author के walks discuss करते हैं friends author की biography के बाद author के कुछ important walks हैं, हम उन्हीं को discuss करते हैं, only important को हम discuss करते हैं इसमें poetry और drama को अगर हम देखें, तो चलिए poetry और drama पहले इसको ले लेते हैं इसमें फ्रेंट्स पोएट्री में अगर बात करें तो 1629 1629 में इनकी एक फेमस पोएम आई इसके बाद 1630 में इन्होंने सिक्ष्पीर पे एक पोएम लेखी 1630 में इन्होंने सिक्ष्पीर पे एक पोएम लेखी 1630 on Shakespeare clear friends 1631 पे एक दूसरी पोएम इनकी आई on arriving at the age of 23 इसमें पहुचने पर शिक्ष्टीं थर्टी टू में औल योचाने एकट ब्ली रड़ोद यब औलोई यबाई एक 16therta ही दू में छिट्टीं वें अ पनamam 75 अल पैने से रो और फ्रेंट्स यह जो दो पोएम थी अल अलिक्रो और अल पैने से रो इन दोनों को क्या माना जाता है इनको ट्वीन पोएम्स माना जाता है इनको जब डिटेल में डिस्कस करेंगे तो इनके मीनिंग भी बताएंगे जो टाइटिल है क्या मीनिंग है और 1634 में इनकी एक फेमस जो मास्क थी वो थी कॉमस 1634 में कॉमस मास्क वो आई क्लेफरेंट्स 1637 में लाइसिदास आई जो मौनोरी थी और डैथ ओप इस कॉलिज फ्रेंट एडवर्ड किंग 1652 सोले सो बावन में एक दूसरी पोएम आई और वो क्या थी फिर्ट्स जिसको हम कहते हैं ओन ब्लाइटनेस वैं आई कंसीडर हाव माई लाइट इस फैंट क्लियर जिसको हम कहते हैं जो इंटर्मेश लवस में था ओनंनेस नहीं नान से और जो टाइटिल तक sollte O और जो एक on his blindness था ये जो title था ये Milton ने खुद नहीं दिया, clear friends, 1667 में, 52 के बाद 1667 में इनका masterpiece जिसको कहते हैं Paradise Lost, Paradise Lost पब्लिश हुआ, clear है, 1671 में Paradise Lost के बाद Paradise Regained इनका पब्लिश होता है, Paradise Regained और friends, 1671 में ही एक दूसरी इनकी जो दूसरी पोयम है, वो पब्लिश होती है, और वो क्या, friends, Samson Agonist 1672, Samson Agonist, और friends, इसके बाद Arcades, एक दूसरी मास्क इनों ने लिखी, और वो क्या थी, Arcades अगर इनके प्रोज वर्फ की बात करें, तो प्रोज में friends, उन दिनों, इनोंने पैंप्लेट जो थे, वो बहुत चारे पैंप्लेट्स लेखे, और उन पैंप्लेट्स में बहुत सारे हैं, आठ दस तो हम आगे डिसकस भी करेंगे, चलिए हाँ, इंपॉर्डेट्स तीन-चार हम ले लेते हैं, इसमें फ्रेंट्स 1644 में एरियो पैजिटिक आया, एरियो पैजिटिक यानि वो ऐसा पैंप्लेट था जिसमें इनोंने फिर्टम उप्रेज को कहा है, और 1649 में, 1649 में The Tenure of King and Magistrates, यह पब्लिश हुआ, एरियो पैजिटिक यह पैजिस्ट्रेट और फ्रेंट्स एक प्रोज मर किन का और रहा है, 1670 में The History of Britain, 1670 यानि 1670 में The History of Britain, क्लियर फ्रेंट्स, तो यह कुछ वाक्स थे ओथर की बाइग्राफी के बाद हमने इनको डिसकस किया, और फ्रेंट्स, इसके अलाबा अगर आपको कोई और माइनर वक्त लेना है, तो आपके पास जो भी बुक है, उसमें वो होगा, बहुत जादे हम पूरा नहीं ले रहे हैं, उसको अधरवाइब बहुत लेंदी हमारा टापिक हो जाएगा, और फ्रेंट्स, इसके बाद, नेक्स लेक्चर में हम डिसकस करेंगे, ओथर के जो वक्स हैं, इम्पॉर्डेंट वक्स हैं, उनकी जो कुछ फैक्ट्स हैं, जो अक्सर एक्जाम में पूछे जाते हैं, उनको हम देंगे, जैसे पेड़ाई लॉस्ट है, उससे भी कई किश् नाओ, ठेक्स पर वाचिंग इस वीडियो, हेलो फ्रेंट्स, आज हम जॉन मिल्टन को डिसकस करेंगे, और पिछले वीडियो लेक्चर में फ्रेंट्स हमने जॉन मिल्टन की बाइग्रफी डिसकस की थी, आज हम जॉन मिल्टन की जो इंपॉर्टन वक्स हैं, उनको हम डिस उसमें जो उन्होंने लिट्रेरी आउट्पूट उनका आया तो उस लिट्रेरी करियर को थिरी पार्ट्स पे बाटा जाता है चलिए सबसे पहले इस पॉइंट को रोटर लेते हैं थिरी पार्ट्स ऑव मिल टंस लिट्रेरी करियर और वो थिरी पार्ट्स कौन कौन से हैं उनमें फ्रेंट्स फास्ट पार्ट्स जो आता है वो आता है 1632 से लेकर 1637 तक यानि जो फिर्स्ट पीडियर्ड है उसका जो ड्यूरेशन है वो है 1632 1632 से लेकर 1637 तक क्लियर्फेंट्स और यह जो पीरियर्ड है इस पीरियर्ड को वोर्सन पीरियर्ड कहा जाता है होर्सन एक प्लेस का नाम है उन दिनों वहीं रहते थे और यहीं पर उन्होंने जो लिट्रेरी आउट्पुट उनका रहा है उसको होर्सन वर्क्स कहा जाता है तो 1632 से लेकर 1637 तक यह फाइव इयर्स का जो डिवरेशन है इसको होर्सन पीरियर्ड कहा जाता है क्लियर्फेंट्स जो सेकंड पीरियर्ड है वो 1640 से लेकर 1660 तक माना जाता है और वो 1640 से 1660 के पीर्ड के बीच लिखे गए और वो एक्चॉल में कुछ जो सोचल इस्यूस कुछ उनके अगेंस थे तो उनको controversial pamphlets कहा जाता है और sonnets जो आई मिल्टन की mostly वो भी इसी period में आई तो you can see this period is a period of controversial pamphlets and sonnets and sonnets clear about friends कि इसके बाद 1660 से लेकर और 1674 तक का जो पीडियर्ड है 74 तक 74 में चुकि ऑथर की डैथ हो गई थी तो फ्रेंड्स यह जो कहा जाता है इस period को यह actual में वो period था 1660 से लेकर 1674 तक था जिसमें जो poet थे वो blind हो गए थे clear यानि a blind poet cold and blind poet 1608 में 1608 में ओथर का बर्थ हुआ ओथर पैदा हुए और at the early age of 44 44 44 साल की एज में ही ओथर completely blind हो गए थे तो चलिए फ्रेंड्स आज के question मैं आपसे put up कर लेता हूं और उसका जो answer है वो next video lecture में बताऊंगा वो क्या है कि author जो blind हो गए थे किसी बीमारी के कारण इनकी eyesight जो थी वो जाती रही तो आपको उस बीमारी का नाम बताना है कि कौन सी वो बीमारी थी जिससे author की जो विजन है वो दीरे दीरे कम हो रहा था और कम्प्रीटी वो ब्लाइंड हो थे क्लियर फेंड्स तो मुझे कमेंट करके जरूर बताईए गाइज बीमारी का नाम तो यहां पर old and blind point clear और एक्ट्वल में यह जो period था third period यह सबसे important period कहा जाता है क्योंकि इस period में जो सबसे important works मिल्टन के वो आए जिसमें paradise lost था paradise regained था samson agonist था means you can say this period shows the highest poetic genius of the poet means poet का जो literary output था जो उसका best output था वो इस period में हमें मिलता है किसमे 1660 से लेकर 1674 यहनि you can say the period of paradise lost paradise regained यह यह दोनों वक्साइब और यह लॉस्ट आया पैटाइज रिगेंड आया एंड सेंसन अगॉनिस्ट तर सुछिवों तर सकत्र बाहरा हैOnly सब्सक्वण प्रेश क्राइब आटे मिलता है तर पेडिएक। आटाएब और आफंहा था बिलता था दोड़ दो इस दो आएएजिगका उर भीछा दो रहांटाब आटे दो पेंगिःगा थाएज। और यह कौन जा पीरियट था यह थारड फेज थी लाइफ की उनकी लिटरी करियर की 1660 से लेकर 1674 था तो फिरंड्स यह तीरों पीरियर आपको प्लियर हुए तो चलिए इनको इसपर इसोर्ट ले लिजिए या नोट कर लिजिए फिर हम इस और गे जो वाक्स हैं उनको इसमें सबसे पहला जो वाक है वो है ओड ओन्दा मॉर्णिंग ओफ क्राइस्ट नेटिवीटी यह जो ओड आई यह फिस्टीन ट्विंटीन नाइन पहली बात और दूसरी बात यह जो ओड लिटन ने लिखी यह जो वाक था मिल्टन का इस पर जो इंफ्लुएंस था वो metaphysical जो poets हैं उनका influence इस work बर रहा है तो you can say composed under the influence of the metaphysical poets और metaphysical poets जिसमें सबसे वड़ा नाम john dunn का लिया जाता है वही poets friends metaphysical थे यह जो ode है यह इक dignified lyric है dignified काते है friends of high level उचे लवल का exalted clear तो you can say this ode is a dignified lyric shows the influence of Spencer इस ode पर Spencer का एक influence दिखाई देता है और friends actual में मिल्टन ने Spencer को अपना master भी कहा है Spencer मिल्टन के गुरू कहे जाते है clear friends shows the influence of Milton sorry shows the influence of Spencer clear Spencer Edmund Spencer थे जो फेरी पीन के ओथर थे जान गए होंगे friends critic रहे हैं W.S. Landor और Landor का एक रिमार्क रहा है कि I think it is comparably the novelist piece of lyric poetry in any modern language उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि जो पीस है यह जो वर्क है यह क्या है नॉबलेस्ट पीस है सबसे अच्छा वर्क मिल्टन का है clear चलिए नोट कर लेते हैं सिमार को भी W.S. Landor और क्या कहां इन्होंने इन्होंने कहां I think it is comparably the novelist piece क्या है फ्रेंड्स जो नॉबलेस्ट मैंन सबसे बड़िया पीस रहा है पीस अफ लिरिक कोईटरी इन अनी मॉडर्न लेंग्विज क्लियर होगी बात तो यह जो कुछ पॉइंट्स हैं जो इस ओड पर इस पोयम पर निकल कर आए हैं तो फिर वही इंपॉइंट्न पॉइंट्स मैंने हैं रिसकस कर लिए और अगर कॉटेशंस की बात है तो जितनी भी कॉटेशंस इंपॉडेंस हैं उन को आगे वाले वीडियो लेक्शर में एक साथ करेंगे ठीक है फेंट्स यहां पोयम को पॉइंट्वाइज बाइज़ करते जाते हैं और हमें जो भी important fact आते हैं जो भी हमें लगता है कि हमारे एक्जाम में पूछा जा सकता है उसी को हम पैंडाउन करते हैं चलिए फ्रेंड्स अब next work mentor का लेते हैं एल एलेग्रों और एलेग्रों के साथ एल पैंडशी रोस्रों एल पैंडशी रोस्रों पैंडशी ये दोनों जो पोयम हैं ये क्या कही जाती हैं इनको ट्विन पोयम्स कहा जाता है और कब आई फ्रेंड्स ये दोनों जो पोयम आई ये 1631 में आई 1631 में आई क्लियर है बाद इसके लाबा फ्रेंड्स ये वो पोयम थी जो मिल्टन जब होर्षन में रह रहे थे तो होर्षन में रहते हुए मिल्टन ने ये पोयम लिखी यानि एट होर्षन मिल्टन कम्पोजड इस पोयम्स बाद क्लियर हुई यानि ट्विन पोयम्स कहीं जाती है 1631 में आई और जब होर्षन में रह रहे थे तो मिल्टन ने ये पोयम्स लिखी और ये पोयम्स जो हैं फेंट्स एक्ट्र में ओक्टो स्लेबिक कप्लेट होता है उस ओक्टो स्लेबिक कप्लेट्स प्रेट्स प्रेट्स इसके लावा जो एल एली ग्रू है एल एली ग्रू बताती है दर लाइफ ओफ जॉइफूर्ण और ये जो पोयम्स है इसको एक पैस्टूरल पोयम्स भी कहा जाता है क्या है फ्रेंट्स ये पैस्टूरल पोयम्स है इसके लावा फ्रेंट्स जो एल एली ग्रू है इस एन इन इन वोकेशन टू दा गॉड़ेस मिर्थ एक गॉड़ेस मिर्थ है जो गुशी की देवी है हंसी की देवी है उसका यहाँ इन वोकेशन है अलिग्रो इस न इन इन वो किशन पून गोड़ेस आ इप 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 बात क्लियर हो गई चलिया अब जो सेकंड पोएम है एल पैने सुरो सो एक्च्वन में यह फ्रेंट्स प्रेजेंट करती है थौट अव फुल मैं क्लियर अल पैने सुरो सो प्रेजेंट्स थौट अव फुल मैं क्लियर और यह जो पोएम है एल पैने सुरो सो यह इन्वोकेशन तो दा गॉड़ेस मैं कली इस दा इन्वोकेशन जो दा गॉड़ेस आव प्रेंट्स एक्चुल में क्या है जो खुशी की देवी है उसका इंवोकेशन अल अलिग्रो में है और जो दुख की देवी है उसका इंवोकेशन अल पैंचिरोसो में है तो आप ये भी समझ सकते हैं कि ये जो दोनों पोयम है एक तो बताती है खुशी को और एक बताती है दुख को एक्चुल में जो एल इक्रो है उसका जो means है वो है friends the happy man और ये एक्चुल में इटैलियन में इसका meaning है a happy man और जो El Penso Rosso है, इसका जो meaning है, the serious man or the melancholy man, clear, serious man or the melancholy man, और you can say the thoughtful man, देखी यह जो poem है, El Penso Rosso, इसमें poet describe करता है, the pleasure of meditative life, of tragedy, epic poetry and music, clear friends, in El Penso Rosso, the poet, El Penso Rosso में poet, क्या describe करते है, pleasure of the meditative life, pleasure of the meditative life, meditative life का pleasure, adhyatmik jiwan का, of tragedy, of epic poetry and music, बात clear होगे friends, यानि इसमें जो author describe कर रहे हैं, जो आनन्द प्राक्त होता है, meditative life से, tragedy से, epic poetry और music से, उसको यहां वो बता रहे हैं, clear friends, actual में, ये जो poem ये बताती है, क्या बताती है, puritan outlook of life, जीवन का जो puritan outlook है, उसको ये बताती है, puritan outlook of life, clear है बताती है, जो L allegro है, अब ये कौन सी poem बताती है, इसमें confuse मत होना, this poem means L penceroso, क्योंकि उपर L penceroso की बात हो रही है, तो जो L allegro है, depicts the cavalier outlook of life, बत क्रियर हुए, friends, और इनका जो meaning बताया था, मैंने वो शायद आपको learn हो गया होगा, और नहीं वा होगा, तो फिर मैंने लिख देता हूँ, यहाँ, जो L allegro है, means, क्या बताया था, friends, इसका जो means है, वो है the happy man, और किस language में है, Italian में, और जो second poem है, अलपेंसो रोजो, इसका meaning है, the serious man, और the melancholy man, और, the melancholy man, clear friends, अब देखिए, जो melancholy man, और यह भी Italian में है, यह point भी notable है, यह भी Italian है, यह भी Italian है, दोनों Italian language में है, clear friends, चलिए, अब इन L allegro, और L pennesorों के बाद, हम बात कर लेते हैं, mask of commerce की, क्या फिरेंस, mask of commerce, एक्च्वल में, नाम से ही पता लग रहा है, यह poem क्या थी, यह एक mask थी, और, जो mask क्या होती है, एक entertainment का साधन होती है, और जब हमने, forms of literature discuss की थी, वह हमने mask, पर बहुत सारी बाते, आपको बताई थी, आप चाहें तो, तो वहाँ deeply इसको देख सकते हैं, कि mask क्या होती है, देखिए जो mask है, यह first presented in 1634, 1634 में यह पहली बार present होई है, बात clear होई फ्रेंट्स, और performed at Ludlow Castle, Ludlow Castle में यह पहली बार perform होई, before the Earl of Breezewater, जो Earl of Breezewater थे, उनके सामने, clear friends, तो performed at Ludlow Castle, बात clear होई, Ludlow Castle में perform होई, before the Earl of Breezewater, दोनों पॉइंट्स clear है, चलिए, जो poem है, commerce, यह mask है, यह actual में friends, story है, story of two brothers, दो भाईयों की कहान ही है, and their sister, और उनकी sister है, जिसका नाम lady है, clear, simple, जिसको lady कहा जाता है, इस mask में, तो दो भाईयों की, और एक बहन की कहानी है, near through the woods, वो जंगल में, एक यात्रा के दुरान, वो lost हो जाती है, कायब हो जाती है, और वो fatigued हो जाती है, और actual में, उसके जो दो भाईयों है, वो उसको सर्च करते हैं, और फिर वो last में, उनको मिल जाती है, और इसमें जो commerce है, जो lady है, वो commerce से encounter करती है, और जो friends, heroine of commerce है, वो purity और chastity, यानि, जो पवित्रता है, पवित्रता की वो, देवी पृतिमूर्ती, वो कहे जाती है, clear, क्योंकि इसमें commerce है, जो देवता है, वो इसको seduce करने की कोशिश करता है, लेकिन वो इसमें सफल नहीं हो पाता, बात clear हुई, यानि two brothers, और उनकी एक sister की कहानी, sister गायव हो जाती है, खो जाती है, commerce उसको seduce करने की कोशिश करता है, लेकिन ultimately, वो priority के साथ, वो chastity उसकी बनी रहती है, और वो फिर मिल जाती है, clear, तो बहुत जादा तो हमें डिटेल इसकी नहीं पढ़नी है, यह मैंने आपको briefly, इस commerce को बता दिया है, और friends, अगर आप चाहते हैं, तो इसकी story भी कहीं पढ़ सकते हैं, clear, आपकी book में available होगी, नहीं तो इंटरनेट पे जाएए, वहाँ आपको complete story में जाएए, otherwise तो पढ़ने के आपको ज़रूरत नहीं है, बस यह briefly मैं आपको समझा देता हूँ, the story of two brothers and their sister, sister the lady, यह sister का नाम है, clear friends, lost in a journey through the woods, और इसके बाद क्या है, lady becomes fatigued, and the brothers wander off in search of sustenance, fatigue, she encounters commerce, commerce से वो मिलती है, brothers wander off in search of, clear about friends in search of lady, और जो हिरोईन है, जो हिरोईन है, जो हिरोईन है, जो हिरोईन है, जो जिसको दा लेडी कहा गया है, वो क्या है, she is the embodiment of purity and chastity, क्या कहा जाता है, किसको कहते हैं कि यूरिटी एंड है चेस्टिटी जो वर्ड है इसको कहा जाता है प्रती मूर्टी यानि आइकन और यूकन से सिंबल के लिए तो यह कॉमस आपको के लिए समझ आई होगी आइधिंक तो चाहिए नोट कर लीजेगा चलिए फिंट्स अब बात कर लेते हैं ने लाइसीडास कि देखें लाइसीडास क्या है एक्ट्व में लाइसीडास एक पेस्टोरल इलेजी है और यह कब आई यह एफेंट 1637 में और जो वर्ड की finest इलेजीज हैं वर्ड की जो सबसे अच्छी इलेजीज हैं उनमें लाइसीडास को प्लेस है वो उनमें है clear friends और लाइसीडास क्या है यह यह जो है यह Last of His होरसन पोयम्स भी कही जाती है क्लियर लास्ट ओफिल्स कोर्शन पोएम इसके अलावा फिर्ट्स जो लाइसिडास है यह कॉमेमोरेट करती है एड़ वर्ड किंग को इसको कॉमेमोरेट एड़ वर्ड किंग क्लियर वाथ एक्च्वल में अब यह एड़ वर्ड किंग कौन थे यह जो मिल्टन के कॉलिज फ्रेंट थे ड्राउंड इन दा आइरस शिप आइरस शी में इन यह डूब गए थे और इनकी डैथ हो गई थी इन्ही को कॉमेमोरेट करते हुए इन्ही को समर्पित इन्ही को या लुखकाव किए है और स्तुले स्कृषर औरस हो मिल्टन ने अपने आपको और अपने डोनों को ही एक शफधर बात के लिए ठेने वह बिख लेते इस पुएंट को भी कॉलिज फ्रेंट एड़ वर्ड केंग की इस कॉल्येज फ्रेंड Edward King Round in the Irish Sea बात क्लियर हुए फ्रेंट्स Written on the classical model ये एक्ट्वर में जो थ्यो क्राइटर्स एक्ट्र रहे हैं और बायोन थ्रो क्राइटर्स और बायोन का जो classical model था उस पर ये लिखी गई है तो Written on the classical model of classical model किसका बता है फ्रेंट्स थ्यो क्राइटर्स एंड वायोन बात क्लियर है चलिए और ये जो पोयम है अगर इसकी राइम की बात करें तो ये एक इर्रेगूलर राइम में हैं कि बाद किलियर रिफेंट्स तो क्या-क्या पोइंट्स निकल कर आई लाइसी नास पर पेस्टोरेल लिले जी 1637 में आई लास्ट फोर्सन पोएम है एडवर्ड किंग को कमेमुरेट करते हैं जो आईरिस सी में डूब गए थे और उनके कॉलिज फ्रेंट थे दोनों को ही ऑथर ने या शेफर्ड की तरह ज्यूम करते हुए यह इलेजी लिखी है और क्लासिकल मोडलोग थियोक्राइटस एंड बायोन पर यह बेस्ट है और इसके अलावा एक खास बात और कि यह जो इर्रेगुलर राई में है इर्रेगुलर राई में लेखी गई है फि इसके साथ मिल्टन का जो मास्टर पीस है यानि जिसमें आपका जो लास्ट फेज में जो आउट पुट रहा है सेंसर अगॉनिस्ट हो परडाई लॉस्ट हो यह परडाई रिगेंड हो उन सब को हम डिसकस करेंगे आई होप फ्रेंड्स आप एंजॉय कर रहे होगे तैयारी आपकी अच्छी चल रहे होगी तो चलिए फ्रेंड्स और हां आप अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं तो प्लीज गो और सब्सक्राइब दे चैनल प्रेस्ट बैल आइकन और फ्रेंड्स इसके अलाबा आप मेरे सोचल मीडिया प्रेटफॉर्म यानि ट्व पर भी मिलियन माइंड्स इंग्लिस हैस्टेग डालकर आप सर्च कर सकते हैं और यू कन फोलो अस तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक लेक्शर में नाओ थेंक्स पर वॉचिंग इस वीडियो लेक्चर में हमने मिल्टन के जो वर्क्स हैं उनको डिसकस किया था फैंस इस इसी सिरीज में आज हम मिल्टन के प deposit को डिसकस करेंगे फ्रेंड्स एक्च्वल में मिल्टन जो हैं बैसी कली एक प्रोज राइटर थे एस वेल इस मेरे पोईट थे तो friends Milton के जो pamplets हैं जो important prose works माने जाते हैं और उनमी से भी friends जो very important है जो pamplets जो prose works very important है और हमारे exam में generally अगर पूछे जाएं तो उनको हम आज लेकर आए हैं और उनी prose works को आज हम point wise discuss करेंगे friends सारे नहीं करेंगे only important prose works आज हम discuss करने वाले हैं तो चलिए friends शुरू करते हैं लेकि इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं of reformation of reformation touching church discipline तो यह जो pamplets था चलिए यहीं से आप सुरू करते हैं प्रोजबक्स में सबसे पहला जो prose work है वह friends of reformation or reformation कहते हैं friends sudhaar को के लिए reform होना यहीं सुधार होना touching church is discipline clear actually friends जो मिल्टन के pamperets हैं उन पर भी कई बार Christians आ जाते हैं तो इसलिए हमें मिल्टन के जो प्रोज वक्स हैं उनको डिसकस करने की जरुवत पड़ी तो इस बहुत ज्यादे डिटेल में नहीं जाएंगे हमने बस केबल जो अपने एक्जाम के परपस से पॉइंट से उनी को हमने डिसकस करना है तो यहीज फस्ट पैंप्लेट मिल्टन का फस्ट पैंप्लेट अफ रिफॉरमेशन को माला जाता है कि फस्ट पैंप्लेट क्लियर एफेंट्स और किस एएर में आया यह आया फेंट्स 1641 में 1641 में मिल्टर ने सज़ेस्ट किया है इस पैंपलेट में he suggested that the English Church should emulate the example of the Scottish Church कि जो Scottish Church है उसका एक एक्जाम्पल उसको एक्जाम्पल सरूप जो English Church है उनको एमुलेट करना चाहिए क्लियर रफेंट्स यह इसमें यानि चर्च में रिफॉर्मेशन की चर्च में सुल्हार की बाद यहां जॉन मेडिटर ने कही है suggested that the English Church should emulate कि ड्जत्ट बेद लुट ग्जत्ट लुटे चर्च लगों की बाद है जूर्च कर्दीप टो, nू abundant तो जो स्कॉर्टिस चर्च है उनका एक्जांपल क्यों कहा क्योंकि वह जो फेवर करती थी वह फ्रेंट्स फेवर प्रस्बाइट टेरियनिजम इस प्रस्पाइट चर्च प्रस्बाइब इस प्रस्पाइब इस फेंट सी जो वर्ड है प्रस्पाइट टेरियनिजम यह क्या है देखिए यह बिलॉंगिंग टू दा प्रॉस्टेट चर्च गँवर्मेंट बाइब बाड़ी ओफ अफिस्पाइब आफ फीपल आफ दे इक्वाल रेंग जो प्रस्टेंट है प्रस्टेंट चर्च को फोल्व करना है प्रस्टेंट चर्च से बिलॉंग करना है प्रेस बाई टेरिनिसम क्या है यह है बिलांगिंग टुए प्रोस्ट प्रोस्टेस्टेंट चर्च यह वर्ड बॉनने में डिफिकल्ट हो रहा है फ्रोस्टेस्टेंट चर्च यानि प्रोस्टेस्टेंट जो चर्च है उससे संबंध रखना गवर्ण बाई अब बॉड़ी ओफिशियल पीपल अब बॉड़ी ओफिशियल पीपल याव एकवल रैंक बात क्लियर हो गई तो यह जो पैमट्रेट था और रिफॉर्मेशन यह चर्च रिफॉर्म की बात करता है यह कहता है कि जो English Church है उनको Scottish Church का एक model प्रस्तूत करना चाहिए क्योंकि Scottish Church जो है वो क्या है वो favor करती है Presbyterianism का Presbyterianism क्या है ये एक ऐसी विवस्ता है जिसमें जो Protestant Church है जो govern की जाती है वो एक जो body of equal people है equal rank of people है उनके द्वारा जो govern की जाती है के लिए इसके पाद जो दूसरा इंपॉर्टेंट वर्क है जो सेकेंड पैंप्लेट है उसका जो टाइटिल है वह आफ प्री लैटिकल एपिस्कोपेशी क्या है फ्रिंट्स ओव प्री लैटिकल एपिस्कोपेशी एपिस्कोपेशी क्लियर फ्रिंट्स यह जो सेकेंड पैंप्लेट है उसका टाइटिल है प्री लैटिकल एपिस्कोपेशी आफ फ्रिंट्स यह जो वर्ड्स हैं यह आर्केइक वर्ड्स एक्चुल में आ हैं बड़े पुराने जमाने के उस जमाने के वर्ड्स यहां रहे हैं तो इनको आपको थोड़ा समझना भी पड़ेगा कोई बात नहीं ही में सब समझ जाएंगे तो यह क्या था उनका सेकेंड पैंप्लेट था पैंप्लेट इस पैंप्लेट में ए अट्याइंब तो कूव त्थ फॉव द्थ एक इसकुप पी शुटम वह अनिपशिवा इंस्टियूशन ऑप्ड़ेंट कि न्युक्ति दी उसमें अगर पोई अच्छा सिस्टम था तो वो क्या था ओड़ पिसकल सिस्टम था टीड्र कि जो सिस्टम था वो क्या था एपिस्कोपल एपिस्कोपल जो सिस्टम था वोज एन इंस्टिटुशन उफ दप्रेमिटिक चर्च बात के लिए हो गई है अब यह बात यह जो वर्ड है जो बोलने में ही इतना डिफिकर्ट हो रहा है इपिस्कोपल इपिस्कोपेसी तो इसका मीनिंग भी हम जा लेते हैं मीनिंग क्या है दिखिए जो इपिस्कोपल मींस है वो है फ्रेंड्स रिलेटिंग टू अब बिशप लिख लेते हैं इसको इपिस्कोपल मीनिस रिलेटिंग टू आप बिशप बिशप जा होते थे फ्रेंड्स पहले चर्च में तो बिशप से डिलेटेड है बिशप और चर्च डायरेक्टेड बाइब बिशप या एक ऐसी चर्च से समबन दिद है जिसको जो बिशप है वो दायरेक्ट करते थे खिलत हो गया है चलेए इसके बाद जो थर्ड इम्पॉर्टेट फेंपलेट हैं। वो है अनीमेड़ औरजन अनीमेड़ वर्जन एड री मॉंस्त्रेंट डенно मेड़ं वर जून्द को या शेमा यौद या सिर्जिट या यस स्विए री मॉन्स प्रेंट्स यह वर्ड्स हो सकता है समझ नहीं आ रहे होंगे और मुझे ही डिफिकर्ट हो रहे हैं कोई बात नहीं अब फिर भी इनको पेसंस के साथ समझते जाईएगा इस प्रेंट में वह क्या करते हैं ही किटिसाइज इज अपोनेंट बिशफ हाल एक अपोनेंट थे उनके बिशफ हाल बिशफ पॉल को उन्हें इस प्रेंट में किटिसाइज किया है बिशॉप हो बात क्लियर हुए फेंट तो यह वाइन टू थिरी यह जो पहले हम डिसक्स कर चुके सेकेंड और थर्ड यह इंपॉर्टेंट कर लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं Next important जो pamphlet है वो है friends ता रीजन ओफ चर्च गवर्मेंट अर्जड अगींट पिले सी रीजन ओफ चर्च गवर्मेंट कि जो चर्च गवर्मेंट है उसका रीजन अर्जड अगेंस्ट पिले सी आई एन अस्टी अगेंस्ट प्रिलेशी तो यह जो पैंपलेट है इसमें वो क्या करते हैं फेंट्स अब यह जो वर्ड आगया है प्रिलेशी अब इसको बड़ा समझना ज़रूरी है देखें जो प्रिलेशी क्या है गवर्णेंट अफ दा चर्च बाई क्लर्जी अफ हाई सोसल रैंक और पावर प्रिलेशी क्या है फेंट्स गवर्णेंट अफ दा चर्च कि जो चर्च की गवर्णेंट है और कैसे बाई क्लर्जीक्स अफ बाई क्लर्जीक्स अफ हाई सोसल रैंक और पावर क्लियर तो यह प्रिलेशी है अब बात समझ में आ गई होगी कि यह जो पैंपलेट है वो किसके ऊपर है दा रीजन अफ चर्च गवर्णेंट आर्जड अगेंस्ट प्रिलेशी जो प्रिलेशी है प्रिलेशी के अगेंस्ट एक अर्च क्लियर कि क्या रीजन था उसका इसको यहां जॉन मिल्टर ने डिसकस किया है और फेंट्स यह पैंपलेट है यह आया अब जो नेक्स्ट हमारा जो है वह फेंट देड़्ट्राइन आण डिसिप्लीन और डिवोर्स देखिए जो पैंपलेट है यह बड़ा इंपॉर्टेंट है इसको समझ लीजे का बड़े ध्यान से जो डिवोर्ट का जो डॉक्टराइंग डिसिप्लिण इस बेवो डिवोर्ट की जो रीजन से उनकी बात करते हैं और फ्रेंज यह जो पैंपलेट से हैं यह 1643 से लेकर और 45 तक इस पेड़ेट इस पैंपलेट में आए और वो चारों ही डिवोर्ट पर थे 1643 से लेकर 1645 तक रोट फोर टैंपलेट्स ऑन दे डिवोर्स ओन दा डिवोर्स इसके बाद बात करते हैं कि देहर वोग दिवोर्स ऑन दे ग्राउंड ओफ अगर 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 बात समय में आ गई है तो एडल्ट्री के बेस पर वहां पर एक डिवोर्स मिलता था इसके अलावा और कोई रीजन नहीं था लेकिन मिल्टन ने इसके अलावा भी कहा कि अगर इसके अलावा अगर कहीं temperament जो है अगर कहीं हमारा जो मन नहीं मिल रहा है अपड़े पार्टनर के साथ बैटरहाफ के साथ हमारा temperament नहीं मिल रहा है तो उस बेस पर भी जो डी वोर्स है वो जाना चाहिए clear तो चलिए point note कर लेते हैं there was a divorce on the ground of एडल्ट्री दियर वोस्ट डिवोर्ज ऑन दा ग्राउंड ओग अडल्ट्री इसके बाद मिल्टन एडवोकेटेड इट ओन दे ग्राउंड ओफ टेंपरामेंट अच्छ तुम गलतुरी इसके बाद समय में आ गई कि मिल्टन ने कहां कि अडल्ट्री के अलावा भी अगर कहीं टेंपरामेंट डिफ्रेंट है तो टेंपरामेंट के बेस पर भी divorce होना चाहिए और अब friends इस template की सबसे important बात वो यह है कि उनकी जो first wife थी क्या नाम था उसका मैरी पावल जो मैरी पावल थी वो और उनका temperament different था तो वो यह चाहते थे चुकि temperament different है तो मैं यहाँ legal यह divorce लेने के लिए adultry का होना उन दिनों जरूरी था तो इस बात के इसके अगेंस्ट जो adultry के अगेंस्ट जो Hamilton ने अपना doctrine और discipline यहाँ दिया clear because his first wife जो मैरी पावल थी वो क्या थी seemed to have deserted him clear हो गया friends यह divorce पर पेंप्लेट इसके बाद एक और पेंप्लेट आया वो आया friends on education on education और on education friends यह 1644 में आया और actual में नाम ही है यहाँ पर क्या है जो मिल्टन यहाँ एडवोकेट करते हैं मिल्टन यहाँ फोर्स करते हैं मिल्टन यहाँ जो पैप्लेट के मादिम से बताते हैं कि जो प्रोग्राम है स्टडीज का स्कूल और यूनिवर्सिटीज में उसमें एक reformation उसमें एक सुधार जो है वो होना चाहिए तो मिल्टन छूल इलबराच प्रोग्राम फ्रोग्राम अ व्रवर्स घिस इन इस ओ्ड विवर्स डिस बात के लियर हो गई है यह दोनों पेंप्रेट के लियर हुए तो चलिए आगे इसको नोट कर लीजिए आगे बढ़ते हैं और फैंस नेक्स्ट पेंप्पिलेट है नेक्स्ट इंपॉर्टन पेंप्पिलेट था दे टेन्यूर ऑफ किंग्स एंड मैजिस्ट्रेट कि अधियर और टेन्यूर किसे कहते हैं फिर्ट इन्यूर का मतलब होता है काडियकाल अब वह क्या करते हैं यहां पर देखिए एक बड़ा इंपॉर्डेंट जो घटना हुई थी और वह इस मिल्टन के टाइम में वह हुई थी वह क्या थी execution of King Charles first, King Charles first को execute कर दिया गया था, execute कहते हैं, फिर जान सिभाते हैं, clear, तो वो justify करते हैं, Milton इसको justify करते हैं, कि जो execution था, King Charles first का, ये सही था, clear, means Milton justify the execution of King Charles first, बात clear हुए, friends, King Charles first के execution को Milton justify करते हैं, वो सही ठहराते हैं, और justify the action against the king by Puritans, अब देखिए, जो पुरिटन्स थे, जो एक कॉमन वेल्थ का पिरियर्ड था, कॉमन वेल्थ पिरियर्ड में, क्या हुआ, था, friends, King Charles first को execute कर दिया गया था, और यहां पर जो Puritans थे, वो सत्ता में आ गये थे, और जुनका head था, वो क्या था, Oliver Cromble, clear, तो justify the action against the king, किंके against जो action हुए थे, उसको भी यहां सही ढ़ा रहे, by Puritans और led by Oliver Cromble, बात क्लियर हो गई है, समझ में आ गया है point, तो उसको भी यहां यह justified है, justify करते हैं, इसके अलाब़ा, जो इनका next, एक important prose work रहा है, वो रहा है, friends, history of pretend, और बिटेन की history इन्होंने लिखी, इसमें important कुछ नहीं है, बस यह है, कि इन्होंने history लिखी, clear, और history तो history होती है, इसके बाद, friends, जो और एक important इनका pamperit रहा है, वो रहा है, eriopasitica, eriopasitica, और यह जो eriopasitica है, इसमें क्या है, friends, he urges the withdraw of licensing order, दा विड्रो और लाइसेंसिंग और, वहाँ England की Parliament में पास हुआ था, और उस licensing में क्या था, कि जो censorship वहाँ कर दी गई थी, जो यहाँ यहाँ जो plays थे, और plays को बंद कर दिया गया था, completely banned कर दिया गया था, यह कहके कि यह जो है, यह जो corruption, फैला रहे हैं समाज में, और divorce कर रहे हैं society को, तो इस पर यहाँ एक licensing law लाके, कानून ने इसको banter दिया था, clear, तो यहाँ Milton ने क्या गया, इस licensing जो order था, licensing law था, इसको वापस लेने की उन्होंने वकालत की, उन्होंने oppose किया कि कोई भी censorship जो है, वो books पर, pamphlet पर, जो है वो नहीं होनी चाहिए, बात क्लियर हो गई, बात समझी बाइफेंट्स, Milton opposed censorship, on books, की जो books है, books पर कोई बैन नहीं लगना चाहिए, books के साथ साथ, pamphlet पर कोई बैन नहीं लगना चाहिए, बात क्लियर हो गई, licensing law आपको समझी में आ गया, क्योंकि जो Milton थे, वो supporter थे freedom के, Milton was believer in freedom, बात क्लियर, और जो वो चाहते थी, कि जो freedom है, authors की और publishers की, जो book को print करने की permission है, जो freedom है, वो बनी रहे है, clear, यानि और you can see, कि aerobicity का क्या है, इसमें जो freedom of press है, उसकी यहाँ बात की है, बात समय में आ गई यहाँ, freedom of press की अगर कहीं बात है, तो वो कहां है, कि स्क्राइट में है, वो aerobicity का लिए, clear और फिंट्स, तो जो prose works है, वो हम discuss कर चुके हैं, यह eight, nine, जो nine prose works थे, यह important थे, जो important मुझे लगे, फिंट्स, वो में यहाँ निकाल लिये, और उनको आपको point wise बता दिया, इसके अगाबा, और हमें, I think, जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा pamट्रिट्स लीके, सब में जाने की हमें जरूरत नहीं हमारा परपज़ है, अपने जो काम के material है, उसको study करना, तो चलिए फिंट्स, आज का lecture यहीं complete करते हैं, और next lecture में हम बात करेंगे, जोन मिल्टन के master piece की, यानि paradise lost, paradise regained, samson agonist, etc. चलिए फिंट्स, मिलते हैं next lecture में, now, thanks for watching this video. Hello friends, TGT series के अतरगत हमने जोन मिल्टन की biography को और उनके approach works, को discuss किया. Friends, इसी series में, आज हम discuss करने वाले हैं, जोन मिल्टन का, जो magna opus है, जो masterpiece है, यानि paradise lost. Friends, जोन मिल्टन पर question आए, और paradise lost से नाए, it's quite impossible. मिल्टन पर question पूछा जा रहा है, तो definitely paradise lost पर कोई ना कोई question आप से पूछा जाएगा. तो क्यों ना हम paradise lost को, एक point wise study कर ले, तो चलिए friends, आज का lecture बड़ा interesting होने वाला है, हो सकता है, लेंदी हो जाए, लेकिन patience बनाए रखिएगा, paradise lost में आपको interest आएगा, आज तक आपने इतने interesting तरीके से paradise lost को नहीं पढ़ाऊगा. तो चलिए friends, शुरू करते हैं. देखे, paradise lost, paradise कहते हैं स्वर्ग को, और lost कहते हैं खोजाना, स्वर्ग का खोजाना. एक्च्वल में, जब जॉन मिल्टन Cambridge में study कर रहे थे, तो उन्होंने प्लान किया, कि वो एक great book लिखेंगे, एक महान EP को लिखेंगे. और friends, उस student life में उनके पास, जो EP क लिखने का प्लान था, उस प्लान में उनके पास लगभग 100 subjects थे, जो उन्होंने set कर रखे थे, कि जो मेरी great poem होने वाली है, ये 100 subjects मेरे पास है, इन में से होगी. एक्च्वल में, उस 100 subjects में, 60 जो subjects थे, वो तो Bible पर थे, means Bible से 60 विशे उन्होंने ले रखे थे, कि जिन पे वो poem लिखेंगे, 33 friends वो English से थे, और जो 5 है, वो Scottish जो history है, उस से थे. यानि total ये जो हो गए आपके, ये हो गए आपके 100 subjects. अब इसी में उनको जो King Arthur थे, King Arthur ने बहुत जादा ड्रेट किया, और finally उन्होंने जो मन वराया, कि वो जो लिखेंगे, वो लिखेंगे the fall of man पर, means आदवी का पत्र, fall of man, तो अब जब उन्होंने ये plan बना लिया, कि finally वो किस पे लिखने वाले हैं, fall of man पे लिखने वाले हैं, तब उन्होंने इस paradise lost को लिखना शरू किया, लेकिन जब लिखना सुरू किया, अब देखें, जो लिखना भी इन्होंने सुरू किया था, 1658 में इन्होंने paradise lost को लिखना सुरू किया, और तब तक एक घटना हुई थी, कि author जो है, वो गलोकोमा के कारण, फ्रेंट्स पिछले एक वीडियो लेक्चर में आप से किश्वन पूछा था कि कौन सी बिमारी थी जिसकी विएसे जॉन मिल्टन का जो विजन है वो कम होता चला गया जो बिमारी थी फ्रेंटस गुलूकोमा एकचॉल में एक हीरेडिटरि बिमारी होती है जो हमारे पूरवज़ों से अगर पूरवज़ों में किसी को है तो हमें गुलूकोमा होने के बहुत बहुत ज़्यादा चांसे में जब उन्होंने लिखना सुरू किया तब वो कंप्लीटली ब्लाइंड हो चुके थे और किस एज में हो गए थे 44 की एज में यानि 1652 में ही बिकेम कंप्लीटली ब्लाइंड तो डिक्टेट करके उन्होंने परड़ाई लॉस्ट को लिखाया और एक जो ग्रेंड बुक है व ग्रेंड बुक ही कैमरी में उन्होंने प्लाइन किया और ही हैड अपाउट हंड्र सब्जेक्ट हंड्र सब्जेक्ट्स ही हैं वह हंड्र सब्जेक्ट्स पे इन पर वह ग्रेंड बुक लिखना चाहते थे एक्च्वर में 60 तो थे फ्रेंड बाइवल से और बाइवल के साथ जो 33 थे वो इंगलिस से थे और 5 इसकॉट इस से थे बात क्लियर होगे तो यह होगे 33 & 538 और 98 दो चार उपर नीचे होंगे क्लियर किंग और्थर ने उनको सबसे ज़्यादा अट्रिक्ट किया और फाइनली ही रोट आ बुक on the fall of man चलिए यह पोईंट दिख लेते हैं फाइनली अब और अब और पोयम on the fall of man अब क्लियर होगे फैंस अब यह जो इपिक है यानि जो आपका प्रडाइज लॉस्ट है यह ब्लेंट वर्स में देखें सबसे बड़ी बात यह है प्रडाइज लॉस्ट इस इन दब ब्लेंट वर्स क्लियर बद डिवाइड इंटू 12 बुक्स बार बुक्स में यह बटा हुआ है इसके लावा फ्रेंट्स इसको जो उन्होंने कंपोज करना सुरूं किया था लिखना सुरूं क्या था वो किया था 1658 में 1658 में और 58 से ही जो कंप्लीट हुआ वो हुआ 1665 में कि यानी 1665 में तो पांच और दो साथ साल इसको लिखने में लग गए और जो पब्लिश्ड हुआ पब्लिश्ड हुआ फेंट्स इन 1667 में कि यह कितनी बुक्स में पब्लिश हुआ यह एक्चॉल में 10 बुक्स में पब्लिश हुआ 10 बुक्स हुआ कि अब एक्चॉल में जो यह जो वान का आया है ओधर का ओधर कि हुआ कि जो लास्ट पाइज है यानि लास्ट फेजूर ओफ ओधर सला सब्सक्राट 2019 क्लिया और यह ग्रेट वर्क्स यारी परड़ाइज लॉस्ट परड़ाइज रिगेंड और सेम्शन अगॉनिस्ट यह उथर की जो लास्ट फेज है लास्ट फेज में यह आए है एक्टोर फेंट्स इसका सेकंड एडिशन आया सबन सिक्स्टीन सबंटी फोर में सोले सो चोहत्तर में और चोहत्तर में जो एडिशन आया वो 12 बुक्स में था और इजनली जो कंपोज्ट हुआ वो टैन बुक्स में आया फस्ट एडिशन के साथ 1667 में लेकिन जब सेकंड एडिशन आया 1674 में वो आया 12 बुक्स में अब 10 से 12 कैसे हो गई तो देखे जो बुक्स सिक्स थी और बुक्स 10 थी बुक्स से 7 थी और बुक 10 थी ये दोनों बुक्स जो है ये डिवाइड़ हो गई इन्टू टू पीसस दो पीसस में टू पार्स में ये बुक बट गई है जो 7 पार्ट है वो भी 7 बुक है वो दो भाग में हो गई और 10 थे वो दो भाग में हो गई तो कितने हो गई दो तो यह जो पॉइंट से इनको फटाफट नोट कर लीजिए इसके बाद हम बात करते हैं परडाइज डॉस्ट की समरी की इसकी जो बुक फर्स्ट है वो ओपन्स विद दा फॉल अप में वो जो मनुष्य के पतन से सुरू होती है Saturn and the rebel angels banished from the heaven कि Saturn था और जो rebel angels थे उनको heaven से बाहर निकाल दिया रहा है चलिए पॉइंट वाइज समरी हम ले लेते हैं इसकी बुक फर्स्ट ओपन्स विद दा पॉल अप में Clear a Point Satan and the rebel angels banished from the heaven कि मार्चलियर रफेंस मेंटन्स जस्टिफाइट दा वेज अफ गॉड तो मैं यानी जो वेज अफ गॉड इश्वर का जो मार गए वो मनुष्य के लिए उसको जस्टिफाई करते हैं बुक सवन्थ है वो टेल्स दा स्टोरी अफ दा क्रियेशन अफ दा वर्ड यानी बुक सवन्थ में आपको जो संसार की उत्पत्ती है उसकी जानकारी मिलती है एक्चॉल में फेंट्स जो बुक वन्थ टू ट्वल्व है उनको मैंने बुक वाई समरी नहीं ली एक्चॉल में इन तो कभी पूछी जाती है तो कुछ जो इंपॉड़न्ट फेक्टर्स मुझे लगे हैं इंपॉड़न्ट पूइंट्स पूजी स कमरी से वो मैंने आपको दिये हैं देखिए इसी को यह जो है आपका पैड़ाई लॉस्ट इसको एक ऑथर रहे हैं लवर्टाइन लवर्टाइन ने इसको डिसक्राइब किया है पैड़ाई लॉस्ट को कि दर ड्रीम ऑफ प्यूरीटन फॉलन एजलीप ओवर इस बाइबल चलिए इसको नोट कर लेते हैं को फिल के लिए हुज आएगा लेमर्टाइन ने क्या कहा इसको कि दर ड्रीम ऑउंग अब प्यूरीटन पॉलन अजलीप ओवर हिस बाइबल यह क्या है एक पॉरुटन का ड्रीम है जो पॉरुटन अपनी बाइबल पर सो गया है उसका ड्रीम अ नेयम ज़िर इस डिक ज़िझा इस टॉटार कलासिकल यूरिटीज रहे है उसकी ज़िए यहां फोलौ घार्डाइज लस्ट पर ai क्लियज्ट कि इस पूलोज दा क्लासिकल यूनिटीज क्लियर फेंस विल्यम ब्लेक ने मिल्टन के लिए कहा है कि मिल्टन वाज उप दस सैटन पार्टी कि मिल्टन है वो सैटन पार्टी से बिलॉंग करता था कि विल्यम ब्लेक कि मिल्टन वाज उप सैटन पार्टी के लिए फ्रेंट्स देखी अकसर एक बहस चिरती है बड़ा कन्फूजबल किशन है कि हुई इस दा हीरो ऑफ दा पैडाई लास्ट और एक्चल में यह किशन एक्जाम में भी आया है टी जी टी में आया है एक बार तो चलिए आज इस डाउट को क्लियर कर देते हैं देखिए कुछ लोग तो कहते हैं कि जो सैटन है सैटन इस दा हीरो ऑफ दा पैडाई लास्ट some it is suggested by many people that satan is the hero of the padai lost clear कह रहे हैं कि सैटन इसका हीरो है लेकिन यह बात clear है कि from the fall of सैटन that he is not the hero of the padai lost actual में देखिए जो hero होता है उसका fall नहीं दिखाया जाता है fall हमेशा किसका दिखाता है जो author है वो किसका fall दिखाता है वो विलेन का fall दिखाता है तो हम कह सकते हैं कि fall of the satan यह clearly show करता है कि जो satan है he can't be the hero of the padai lost clear friends but it is clear from the fall of satan that he is not the hero of the padai lost बात clear हो गई है friends अब सैटन नहीं hero तो कौन है adam is really the hero of the poya क्रिशन क्लियर हो गए आपको भी yes friends यह जो grand epic है जो आपका पैड़ाई lost है यह एक example है जिसको और नोड ने कहा मैं थी और नोड ने grand style clear it is a padai lost is an example of what our notes and grand style ग्रेंड टाइल तुर्ड ग्रेंड श्टाइल ग्रेंड श्टाइल ग्रेंड ने कहा है कि it is one of the most notable and most sublime poem ड्रेंड ने सको most notable or sublime means of a high quality poem इसको कहा है ड्रेंड ने क्या कहा ड्रेंड ने it is one of the most notable and most notable है and most sublime poem है बात के लिए हुए फ्रेंड राइडन की भी अब देखिए पैड़ाई लॉस्ट में की जो book first है उसमें Saturn को compare क्या गया है कि से लेविये थन से clear friends इन पैड़ाई लॉस्ट फस्ट बुक और इन दा फस्ट बुक और दा पैड़ाई लॉस्ट Saturn is compared to किस से compare क्या गया है Saturn को friends Leviathan से clear Leviathan से Saturn को compare क्या गया है तो चलिए friends यह तो हमने कुछ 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 लिए और अब कुछ तो हम कर रहे हैं लेकिन कुछ के साथ साथ हमें जो है कुछ और भी जाना जरूरी है मिन्स इस पैड़ाई लॉस्ट के जो important characters हैं उनको भी हम स्टड़ी करने वाले हैं तो चलिए पहले इन कुछ को आप और विल जीवब की spelling को ध्यान दे लिजेगा क्योंकि एक बार टीजीटी के exam में बिल जीवब की spelling दिया यह विल जीवब वी डवल ई-ल-ज-e-b-u-b यह क्या कहा जाता है वाल्स नेक्स्ट तू सैटन इसको नेक्स्ट तू सैटन या राइट हैं तू सैटन कहा जाता है और राइट हैंड टू सैटन के लिए रफेंट्स एक करेक्टर रहा है मॉलक मॉलक क्या है फेंट्स मॉलक इस हॉरीड कि विद ब्लड ऑफ हुमन सेक्रिफाइस मॉलक एक ऐसा करेक्टर है जिसके मूँ पे जो है ब्लड लगा लिए रहता है क्लियर एक हॉरीड कि मॉलक हॉरीड कि विद ब्लॉड ऑफ हॉरीड कि विद ब्लॉड ऑफ हुमन सेक्रिफाइस क्लियर विद ब्लॉड ऑफ हॉरीड कि विद विद एक विद लगा लगा ला लॉड़ एक विद लगा लॉड कि विद विद दे ले विद लूड पॉरेर लॉड जो fallen angels की line थी उसमें सबसेंथ में कौन आया उसमें आयता friends बेलियाल clear तो बेलियाल came last in the line of fallen angels in the line of fallen angels बेलियाल जो है वो associated with lust and violence lust और violence का जो symbol है उससे जो associated character है वो है friends बेलियाल clear he reigns in the court and palaces रहता कहा है वो courts में रहता है और palaces में रहता है on बेलियाल he say associated defense lust and violence say he lives इन कोर्स एंड पैलेसे इन को डिसकस करते जा रहे हैं बाद में हम करेक्टर से भी डिसकस करेंगे और इसकी जो इंपॉर्डेंट कोटेशन से उनको भी डिसकस करेंगे क्लियर फ्रेंट्स वी रीड पैडाई लॉस्ट एज एक टास्क नबड़ी एवर विजड इट लॉकर यह डॉक्टर जॉन्सन का स्टेट्मेंट रहा है कि वी रीड पैडाई लॉस्ट एज टास्क कि हम पैडाई लॉस्ट को कैसे पड़ते हैं एक टास्क की तरह से पड़ते हैं जिसे टास्क हमें मिल जाता है काम मिल जाता है उसकी तरह पड़ते हैं नबड़ी आवर विजड इट लॉंग और इससे ज़्याद है कि कोई इच्छा नहीं करता हुआ कि एवर विजड इट लॉंग यह किस ने कहा है फ्रेंट्स डॉक्टर जॉन्सन ने जिनको सेमल जॉन्सन भी कहा जाता है कि लिए फ्रेंट्स देखी जो पैड़ाई लॉस्ट है यह क्या है फिर जो रिफोर्मेशन का एक प्रोड़क्ट इसको माना जाता है पैड़ाई लॉस्ट इस दा प्रोड़क्ट ओफ रिफोर्मेशन एंड दे रैनसा कि दा डिफॉर्मेशन एंड दा रैनसा क्लियर रफेंट्स इसमें फ्रीड़म ओफ जो विल है वो दिखाई देती है मिंस जो इच्छा शक्ति की आजादी है वो इस इपिक में हमें दिखाई देती है यानि फ्रीड़म ओफ इल्ट् कि फ्रीड़म ओव विल नौट इल क्लियर फ्रेंट्स फ्रीड़म ओफ विल इस फाउंड इन इस इपिक कि एक यहां जो एक द्रढ इच्छा शक्ति इस इपिक के माध्यम से हमें दिखाई देती है और फ्रेंट्स एक और इंपॉर्ड़न की पॉइंट यहां से निकल आता है एक करेक्टर है मलसी बार मलसी बार जो यूज्ड हुआ है वो हुआ है वलकन के लिए चलिए इसको नोट कर लीजिए और फ्रेंट्स इसको ब्रेक लेना चाहिए और जो बाकी जो टॉपिक हमारा फ्रेड़ाइज ल करते हैं है और लेक्टर हम दिसक्स करेंगे बाबाइ exploited jew कोटेशन किस ने कहीं और क्या 的 important quotations यहां रही हैं तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं अगे लेक्चर में नाओ थैक्स फर वाचिंग डिस्क्राइब है लोगें पिछले लेक्चर में रिदिसकस किया था जोन मिलिटन के परड़ाइज लॉस्ट पर important points, important questions हमने वाँ discuss किये थे friends आज की video lecture में हम discuss करने वाले हैं important characters from the paradise lost paradise lost के important characters और important quotations क्योंकि friends हमारे exam में important characters से भी question पूछे जाते हैं और important quotations से भी questions पूछे जाते हैं तो friends चलिए start करते हैं आज का lecture बड़ा ही important आप के लिए होने वाला है तो friends important characters की अगर हम बात करें एडाई lost के lost important characters तो friends important characters में सबसे पहले हम बात करते हैं satan की satan कौन है satan head of the rebellion angels वो जो angels थे जो विद्रोही हो गए थे उनका head अगर है तो वो कौन है satan है who had just fallen from heaven जिसको heaven से बहार निकाल दिया गया था और originator of sin जो sin है friends पाप है पाप का originator अगर कहा जाता है तो वो satan को कहा जाता है clear तो सबसे पहला character हम satan की बात करते है satan head of the rebellious angels जो विद्रोही एंजल्स थे उनका rebellious है एक विद्रोही एंजल है head है उनका who have just fallen from heaven who have just fallen from the heaven जिसको heaven से निकाल दिया गया था और वो क्या है friends originator of sin पाप का वो originator कहा जाता है O-R-I-G-I-N-A-T-O-R originator क्या होता है friend जो origin करता है किसी की दूसरा important character friends यहां पर Adam Adam कौन है friends the first human पहला मानव अगर माना जाता है जो Christian mythology है उसके recording पर्थिवी पर जो सबसे पहला मानव माना जाता है जिसकी हम सब संतान है उसको Adam माना जाता है हम सब Adam की ही संतान है जिसको हिंदी में हम आदम कहते हैं clear friends Adam the first human पहला मानव और the father of our race यानि हमारी पूरी मानव जाते का वो पातर है और इसी के साथ साथ उसकी जो वाइफ है कौन है friends उसकी वाइफ का नाम है इव कि लिए इव उसकी वाइफ है he is the caretaker of the garden of Eden जो एक स्वर्व का गार्डन था जिसको गार्डन अफ इडन कहा जाता है उसका क्यार्टेकर कौन था उसका क्यार्टेकर एडन था एक पॉइंट बड़े ध्यान से समझ जीजेगा एक पॉइंट से कई के किश्वन यहां राइज हो रहे है यह ग्रेटफुल एंड ओविडियन तू गॉड ग्रेटफुल एंड ओविडियन तू गॉड इश्वर के प्रती वफादार और इश्वर का आभारी यह माना जाता है but falls from grace when Eve convince him to join her in the sin of eating from the tree of forbidden tree फ्रेंड लेकिन इसको क्या कर दिया जाता है यह जो इश्वर की grace है उसकी क्रपा है उससे इसको बाहर कर दिया जाता है कब जब जो forbidden tree था उसका जो fruit है उसको खाने के लिए जब इसको जो इव है वो इसको convince कर देती है अब जो इव है next important character उसकी बात करते है इव कौन है इव फर्स्ट वूमन मानी जाती है इस human race की woman means जितनी भी means जो माना जाती है उसका जो father है वो Adam है और जो उसकी mother है वो क्या है वो Eve को माना जाता है और you can say Eve is regarded और Eve is called the mother of mankind clear हो गया point चलिये इसके बाद है next character God और God कौन है इश्वर यानि God को कहा जाता है the father जिसको स्रस्टा कहा जाता है जिसको पीता कहा जाता है जिसको देवता कहा जाता है clear God creates the world by means of God the son जो इश्वर है God the father है उन्होंने संसार को बनाया और by means of God the son God the son के लिए clear friends और जो God the son है यह किस के लिए यूज़ हुआ है God the son God the son कहा जाता है जीजस क्राइस्ट को यानि इसा मसी क्या कहे जाते है God the son कहे जाते है कि लिए रेफरेंस तो यह वो क्रेक्टर से जो इंपॉर्डन क्रेक्टर से और इसी के साथ सब फ्रेंट्स डेवल्स आ जाते हैं जो हम हैल में रह रहे हैं डेवल्स इन्हाबिटिंग है तो चलिए पहले इनको नोट कर लीजेगा फिर डेवल्स की हम बात करते हैं अब बात करते हैं फ्रेंस डेवल्स की देवल्स इन्हाबिटिंग दा है इसमें जो इंपॉर्डन क्रेक्टर आता है वह आता है फ्रेंस बेलजीबब क्लिए फ्रेंस बेलजीबब अभी जो क्षियर में डिसकस कर रहे थे उनमें भी हमने डिसकस किया था वर्डी बब को और जो बिल जी बब है फ्रेंट्स यह क्या है सेटन सेकेंड इन कमाड जो सेटन है सेटन का जो दाया हाथ है सेकेंड के बाद अगर कोई आता है कमाड में तो वो आता है बिल जी बब क्लियर फ्रेंट्स सेटन सेकेंड इन कमाड बाद क्लियर हो गई, बैल जीवब, फ्रेंट्स ये बैल जीवब है, वो डिसकस करता है, अपनी एपनियन किसे करता है, जब हैल से निकाल दिया जाता है, तो जो अपनी ओपनियन डिसकस करता है, वो Saturn के साथ discuss करता है इसके बाद next character आता है friends belial belial क्या है friends one of the principal doubles in hell hell में जो doubles रह रहे हैं उन में से एक मुख्य जो double है वो belial है मात क्लियर हो गई है यानि अगर हम कहें जो डवल है डवल में सबसे चीफ कौन है फैंस उसमें तो सबसे पहले जो नाम आता है वो सेटन का आता है डवल में उसके बद बल जिबब आता है सेटन से सेटन बल जिबब के बाद जो important character आता है वो बल याल आता है इसके बाद friends एक और character आता है वो है मैमन और मैमन क्या है friends देवल नौन इन दे बाइबल एज दे एपिड़मियों वेल्थ बाइबल में इसको जो वेल्थ है जो धन है धन का जो एक प्रतीक है सिंबल है वो इसको माना जाता है मैमन अ डेवल एक ऐसा डेवल है एक ऐसा देटिय है नौन इन दे वाइबल क्या माना जाता है जो वेल्थ है वेल्थ की अपिड़मियों उसको माना जाता है यानि वेल्थ की प्रतीमूर्थिस को माना जाता है इन दे बाइबल एज दा अपिड़मियों वेल्थ और यह जो वेल्ड हाए है इसके बाद आता है मलसीवर मलसीवर क्या है एक ऐसा डवल है जो बिल्ड करता है पेंडेमोन पेंडेमोनियम पेंडेमोनियम क्या है फ्रेंडेमोनियम एक चर में कोल आहल को कहा जाता है इसके बाद है फ्रेंडेमोनियम मॉलग नेक्स्ट करेक्टर है और यह रेस इर्रेशनल एंड मक्रसं डवल इसको कहा जाता है रैस इर्रेशनल अगर कहा जाता है तो वो किसको कहा जाता है मॉलक को तो ये वो करेक्टर से फ्रेंट्स जो हेल भे रहते हैं कौन बेल जीवब, बेलियाल, मैमन और मलसीबर एंड मॉलक क्लियर हुए फ्रेंट्स चलिए नोट डाउन कर लिजिए फ्रेंट्स अब हम बात करते हैं एंजल्स की एंजल्स इन्हाबिटिंग हैवन एंड अर्थ जो हैं एंजल्स हैवन और अर्थ में रहते हैं फ्रेंट्स उन में से कुछ हम यहां डिसकस करते हैं इसमें दिखिए नेक्स्ट करेक्टर है गैबरियल गैबरियल क्या है God at the garden of Eden जो Garden of Eden था जो समयं का बगीच है जिसको कहा जाता है उसका जो गारड्ड है उसका जो रखवाली करने वाला है वो कौन है गैबरियल है ते इसमेड है यह कौन सा करेक्टर यह शाह इलवन फाकरेक्टर रबरियांध है Philip गाब्रियल गार्ड गार्ड इस एट दगी एट दे गार्डन ओ इडन बात क्लियर हुगी है एट वन अप दा आर्च एंजल्स ऑफ हेवन जो आर्च एंजल्स हैं आर्च एंजल्स कौन है फ्रेंट जो हेवन में रहने वाले जो देव दूत हैं उनको आर्च एंजल्स का जाता है क्लियर इसके बाद फ्रेंट्स नेक्स एट के आता है रफेल अर रफेल क्या है एक गौड का जो मेसेंजर है इश्वर का जो देव दूत है उसको वो रफेल है र-फेल और भूड गौन आप दा गौड्स मेसेंजर वन बब दा गौड्स messenger clear friends इसके बाद है यूरियल यूरियल क्या है guards at the planet earth अब जो पृत्वी है पृत्वी का जो रखवाला है वो कौन है वो है friends यूरियल at the earth clear friends इसके बाद Michael है Michael क्या है जो archangels है उनका एक जो मुखिया है वो कौन है वो माइकल है the head of the archangels बात clear होगे friends और you can say the chief of the archangels तो ये तो friends important characters थे जो पैड़ाई lost में है एक्चोर में एक्जाम में इन में से कोई भी character पूछा जा सकता है कि ये कौन से work में है Hamilton के और दोसरी बात ये है work के ससद पूछा जा सकता है कि ये particular character क्या है तो यहां से ये question आई hope आपका clear हुआ इसके बाद हम discuss करते हैं पैड़ाई lost की important quotations चलिये friends कुछ important quotations अब पैड़ाई lost से इसकस कर लें ओचन तो तेल थी हाव आ हेट दाइ बीम ओचन तो तेल थी हाव आ हेट दाइ बीम ओसन तो तेल थी हाव आई हेट दाइ बीम कि अरे सूर्जे तो तेल थी मैं तुमसे क्या कहूं कि मैं किस तरह तुमारी जो किरने हैं उनसे नफरत करता हूं देट ब्रिंग तु माई रिममब्रंस फ्रॉम वाट स्टेट आई फैल आई हेट थेट प्राफ दूमसे हैं clear friends देखिए यहां इस line में जो दो line लिखी है इनमें Saturn कह रहा है और वो क्या कह रहा है actual में जो उसका confidence है वो टूटने लगता है वो चर्मनाने लगता है और वो अपने आप पर ही doubt करने लगता है और वो कह रहा है और यह सूरज to tell thee मैं तुमसे कैसे कहूं कि मैं तुमारी जो beam से तुमारी जो किरने है उनसे में न परत करता हूँ clear friends second quotation discuss करते है so farewell hope and with hope farewell fear तो यह line है Saturn की Saturn कह रहा है इस quote को चलिए आगे discuss करें so farewell hope and with hope farewell hope कि जो hope है आशा है उसको त्याग दिया जाए आशा को त्याग दे and with hope farewell fear और अगर हमारे पास आशा हो तो हम डर को त्याग दे clear so farewell hope अशा को त्याग दे and with hope और आशा से हम जो fear है उसको त्याग दे farewell remorse all God to me is lost all good to me is lost आगे कह रहा है या उसको त्याग दे and all good to me is lost clear अब देखे एक्चुल में हैं क्या कह रहा है farewell hope आशा त्याग दे and with hope और आशा के शातम जो डर है वो त्याग दिया और किस ने त्याग दिया फ्रेंट्स ये त्यागने के लिए यहां सेटन कह रहा है सेटन जो अपने साथियों से इस बात को कह रहा है कि जितनी भी अच्छाई तुमारे अंदर है all good to me is lost कि जितनी भी अच्छाई मेरे अंदर है वो मैंने त्याग दी है और तुम भी जो अच्छाई तुमारे अंदर है वो त्याग दो और बुरे बन जाओ clear? तो farewell वो hope को त्यागने को कह रहा है fear त्यागने को कह रहा है remorse त्यागने को कह रहा है कह रहा है सब कुछ जितना भी अच्छा है वो सब कुछ त्याग दो और किस का प्रतीक हो जाओ एक symbol of evil बुराई का प्रतीक तो हो जाओ clear? clear? our state can't be solved we are one our state can't be severed we are one one flesh to lose the कि जो हमारी state है our state can't be severed हमारी state अलग नहीं हो सकती we are one हम एक है one flesh एक ही हमारा flesh है एक ही हमारा balance है balance के साथ to lose the word to lose myself कि अगर मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ अगर मैं तुम्हें को देता हूँ lose the word to lose myself अगर मैंने तुम्हें खो दिया तो ये मान लो कि मैंने अपने आपको खो दिया clear अब देखें कौन लाइन को कहरा है कि हमारी state अलग नहीं है हमारी state अलग नहीं है हम एक ही है एक ही हमारा शरीर है flesh केते हैं body को maths को शरीर को और हम जो है lose दे अगर मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ तो मैं अपने आपको छोड़ देता हूँ clear और ये जो line कहरा है friends ये Adam की speech है Adam इस line को कहरा है और Adam जब देखता है कि जो Eve है Eve ने forbidden जो tree है उसका fruit खा लिया है तो वो decide करता है Adam कि मैं भी उस forbidden fruit को खा लुगा important है जो Adam की speech है उसमें ही वो कहते हैं जगा की solitude sometimes is the best society ये भी किसकी line है friends ये भी Adam की है clear कि जो solitude sometimes is the best society कि जो एकाखी पन है अकेला पन है वो कभी कभी हमारी सबसे अच्छी संकती होता है clear reference और देखे एक चीज़ और है मैं हर quotation के साथ ये भी लिखता चलब रहा हूँ कि वो किसकी quotation है ये तो है ही कि परडाइज रॉस्ट किया लेकिन ये भी आप याद कर लें कि साथ में वो certain की है Adam की है ये किसकी वो speech है of man's first disobedience and the fruit of the forbidden tree whose mortal taste brought death into the world अब आप समझे होंगे कि मैं कौन सी lines की बात कर रहा हूँ of man's first disobedience कि आदमी की पहली अवग्या disobedience कहते हैं कहना ना मानना कि आदमी की पहली अवग्या and the fruit और जो फल था fruit था of the forbidden tree किसका fruit था friends of the forbidden tree उस forbidden tree का जिस tree के fruit को खाने से मना कर दिया गया था whose mortal taste कि जिसको चक लेना जिसको खा लेना whose mortal taste brought death into the world और जिसका जो टेस्ट है mortal taste है जिसको चक लेने के बाद इस संसार में ब्रत्यू आई लाइन क्लियर हुई देखे एक बार और समझ दीजे of man's first disobedience के आदमी की पहली अवग गया and the fruit और जो फल of the forbidden tree उस forbidden tree का जिसका जिस फल को खाना मना कर दिया था फादर ने कह दिया था ये फल नहीं है खाने के लिए whose border test जिसको खा लेना ही जिसको चक लेना ही संसार में व्रत्यू लाया इस line lines को कौन कह रहा है इनको narrator खुद कह रहे है यानी Milton खुद कह रहे है इन lines को और ये जो lines reference ये opening lines है किसकी बैडाइस लोस्ट की lines और Milton खुद narrator है बात clear हो गई है friends देखे quotation सबसे tough job होती है हमारे learn करने के लिए लेकिन tough तब होती है जब आप उनको रटते हैं आपकी tendency है कि आप quotation को रटते हैं उनको रटिये मात उनको समझ येगा किसने कही है क्यों कही है अगर आप ये समझ लेंगे तो quotation कभी लाइफ में आप नहीं बूलेंगे clear friends next quotation लेते हैं आए में असर्ट अटर्नल प्रॉविडेंस आए में असर्ट अटर्नल प्रॉविडेंस और प्रॉविडेंस किसके गॉर्ड ते लिए लिए हुझ वाय और जश्टिफाइए दो जश्टिफेढ़ ज़्यो आइ रिवीड़पि को मैं अ जश्टिफाई दो हुझ म। विटु जश्टिफेढ़ विज भां और दो कि डूर लाड़पिय दो सनक वडूर्ट है यहां जान मिल्टन कह रहे हैं और क्या कह रहे हैं वो एक्षॉल में यहां थीम बता रहे हैं यह जो ओवर ओर आपका एपिक है इसकी थीम क्या है justify the ways of God to man कि जो इस्वर के ways हैं और तरीके हैं कार्य हैं वो क्या है वो मनुष्य के लिए उनको justify करना है यह क्या है फ्रेंट्स यह थीम है इस EP की और कौन कह रहे हैं इसको मिल्टन जो नेरेटर है इस EP के वो खुद इस कोट को कह रहे हैं क्लियर फ्रेंट्स चलिए वाट दो दा फिल्ड भी लॉस्ट क्या हुआ अगर हम हागे वाट दो क्या हुआ अगर हम हार गए फिल्ड भी लॉस्ट थे मतलब है हमारे खेट कोई जाना और यहां खेट कोई आयरा नहीं है हाडने के संस में यह यूज हुआ है मर्दो दो फिल्ड भी लॉस्ट क्या हुआ अगर हम हार गए कौन कह रहा है इस लाइन को यहां फ्रेंट्स सैटन कह रहा है अब देखिए सैटन की इच्छा शक्ती कि क्या हुआ अगर हम हार गए clear it does not matter must that we lost all is not lost और सबसे एहम बात all is not lost सब कुछ नहीं हो गया है हमारा यहां ति कह दी है सैटन ने डा-अन-कॉन-की डबल भी ओं हमारी जो इच्छा शक्ती है वो अज़े है अनकॉन क्यूरिबल हमारी जो इच्छा की all is not lost की सब कुछ हम हार गए हैं लेकिन सब कुछ हमारा हैं क्यों नहीं खुआ गया गया क्योंकि हमारी इच्छा इच्छा शक्ति है वो अजे है हमारी इच्छा शक्ति को कोई भी नहीं हादा सकता क्लियर फेंड्स एड़ स्टडी ओफ रिवेंज इमोर्टल हेज़ एड़ स्टडी ओफ रिवेंज इमोर्टल हेज़ तो ये किसकी लाइन है ये सैटन की स्पीच है सैटन इन लाइन्स को कह रहे है और कब कह रहे हैं रेफरेंस भी मैं देदू जब उन्हें स्वर्ग से निकाल दिया जाता है तब वो इस बात को कह रहे है कि क्या वो आगर हम हार गए हमारी इच्छा शक्ति तो हमारी अदम्य है उसको तो कोई नहीं हारा सकता और जिस व्यक्ति कि इच्छा शक्ति कम्जोर नहीं होती वो कभी भी हारा हुआ नहीं हो सकता Clear friends? चलिए नोट कर लीजिए आगे बढ़े Fallen Cherub to be weak is miserable doing or suffering आगे से टन कह रहे हैं कि Fallen Cherub To be weak is miserable To be weak is miserable Doing or suffering अब देखिए हैं सेटन क्या कह रहे हैं सेटन यहां इस बात को कह रहे हैं कि जो सेटन का साथी है Cherub Cherub से कह रहे हैं कि Cherub तुम गिरे हुए हो लेकिन To be weak is miserable लेकिन कमजोर पढ़ना कमजोर होना दुखी होना है किसमें doing or suffering चाहे वो हमारे काम हो यहां हमें कस्र सहना कि कमजोर होना दुखी होना है और अब तुम उठ जाओ और क्या करो कुछ बुरा काम करो ताकि और बुरा क्यों करो क्योंकि इस वर्ग की जो सक्ति है इस वर्ग की जो इच्छा है उसके विपलीत हमें चलना है हमें तो इस वर्ग के against काम करना है इसलिए वो चेरुब से कह रहे हैं कि चेरुब जो कमजोर होना है वो दुखी होना है, कमजोर मत पढ़ो और दुखी मत हो, clear friends, ये भी सेटन की स्पीच है, अब यहां सेटन की चेर बज़ से कह रहे हैं, और किस से कह रहे हैं, कि पि जो सुखी छेतर है मेरा, उसको अल्विदा, जहां में रहता था, जहां मेरा सुखता, यानि स्वर्व को अल्विदा, where joy forever dwells जहां हमेशा जुवाई रहता है जहां हमेशा आनंद रहता है उस जगह को अब अलविदा यानि स्वर्ग को अब अलविदा clear friends, farewell happy fields कि जो happy fields है यानि जहां मैं रहता था जो स्वर्ग है, स्वर्ग को अलविदा where joy forever dwells clear होई बात कौन कह रहे हैं Saturn कह रहे हैं किस से कह रहे हैं Belgium से मज़ा आ रहा होगा समझ में भी आ रही होंगी quotations चलिए आगे वो इसी speech में आगे कहते हैं कि जो मस्तिक से जो mind है वो एक ऐसी जगा होती है in it and in it self और जो इसमें क्या होता है friends can make a heaven of hell जिसमें जो नरक है नरक को स्वर्ग बनाया जा सकता है और एक नरक को भी स्वर्ग बनाया जा सकता है देखे कितनी गहरी बात और ने कह दी है सेटन के बाद जिम सेटन कह रहे हैं कि हमारा जो मन है उस मन पे तुम कंट्रोल कर लो इस mind पे कंट्रोल कर लो क्योंकि मन एक ऐसी जगा है कि अगर आप नरक में भी रह रहे हो तो उसको स्वर्ग समझ सकते हो और अगर स्वर्ग में रह रहे हो तो उसको भी आप नरक मना सकते हो clear friends ये भी सेटन कह रहे हैं बल जीवब से clear हुई line समझ गा रही होगी चलिए एक और सेटन की बल जीवब से speech है और वो क्या है friends to reign is worth ambitious though in hell कि शाशन करना महत पूर्ण है यद पी वो हम नरक में शाशन क्यों ना कर रहे हैं to reign is worth ambition to reign is worth ambition though in hell कि शाशन करना महत पूर्ण है हमारी जो अभी अभी लाशा है वो क्या है वो शाशन करने की है चाहिए हम नरक में क्यों ना शाशन करें and better to reign in hell than serve in heaven कि जो नरक है नरक में शाशन करना बेटर है than serve in heaven कि जो स्वर्ण है स्वर्ण में नौकरी करने से स्वर्ण में सेवा करने से अच्छा क्या है नरक में शाशन करना है क्लियर कितनी गहरी बात यहां कह दी है सैटन ने और सटन किस से कह रहे हैं यह भी बेल्जी वुप से कह रहे हैं कि देखें कितनी important quotations यहां सटन की बेल्जी वुप के बीच का जो वारतलाफ है conversation है वो कह रहे हैं सारी quotation clear reference यह सेटन की और बलजी वुप की वरतलाब है और वो क्यों कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि हम तो यहां नरक के उत्तरादिकारी हैं और नरक के उत्तरादिकारी हैं तो हमें तो उत्तरादिकारी बनना हमें तो शाशन करना है और स्वर्व में सेवा करने से अच्छा नरक में शाशन करना है Friends, who is the lost art angel in the paradise lost? जो lost art angel है, वो कौन है paradise lost में? वो है friends, second. Clear? एक एसा किंग जो हॉरीड है, बिस्मार्ड विद ब्लड ऑफ हुमन सेक्रिफाइस, कि जिसके मुँ पर हुमन सेक्रिफाइस का, जो मुँ उसका सना हुआ है किस से ब्लड से? वो कौन है friends, वो मौलक है. बताया था जहां मौलक आभी आप डिसकस कर रहे थे हम करेक्टर को. Friends, एक और important question आता है कि, what is Belial's opinion on further war against God? कि जो Belial है, Belial की क्या इच्छा है? अगर इश्वर से आगे war किया जाए तो उसमें क्या इच्छा है? तो वो कह रहा है, Belial कह रहा है, कि it would be stupid and unwise. Belial's opinion on the war against God. ये कुछ important questions friends और मुझे मिले हैं, तो ये भी ससा था, आप नोट कर लीजिए, पर डाई, लॉस्ट पे, हलाकि लेक्चर लेंदी हो रहा है, लेकिन don't worry friends, हमें लगना होगा, मेनत करनी होगी, if we want to get selection. तो वो क्या कह रहा है, इसको वो क्या कह रहा है, stupid and unwise. और ये किसकी ओपनियने फिर्ट्स, ये बैलियर की ओपनियने. अगर हम जो मैमन की ओपनियन पूछें, तो वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है, अगर war की बात करें, तो वो कह रहा है, he thinks that they can make hell better than heaven. वो कह रहा है कि और की जूरत नहीं है, हम तो जो heaven है हमारा, heaven से better हम अपने hell को बना सकते हैं. ये किसकी ओपनियन है, ये मैमन की ओपनियन है. अब देखिए, जो कौन सी, एक किशन आता है कि कौन सी बुक में, जो सेटन है, सेटन कमस टू एडन, सेटन कौन सी बुक में सेटन, एडन आता है. इन कमस टू एडन, जो एडन है, गार्डन अफ एडन है, कौन सी बुक में आता है, वो आता है, फ्रेंड्स, बुक फोर्थ में. क्लियर होगी बात, बुक फोर्थ में वो आता है, so hand in hand, they passed. कि अता है, हाथ में हाथ डाल कर, वो गुजरे, the loveliest pair, क्या कहा है, फ्रेंड्स, the loveliest pair. वो सबसे सुन्दर जोड़ा था, that ever since love embraces met. कि वो सबसे अच्छा जोड़ा था, जो हाथ में हाथ डाल कर, गुजरा. ये फ्रेंड्स मिल्टन यहाँ डिस्प्ले कर रहे हैं इन लाइन्स में, Adam और इव का, जो love है, undying love है, एक दूसरे के पिट्टी, उस love को वो शो कर रहे हैं. So is love between Adam and Eve. Earth fills her wound and यह बड़ी famous line है, Earth fells her wound. जो घाव है, उसको महसूस किया, and nature from her seat. और प्रकर्ती अपनी सीट से, sign through all. All, प्रकर्ती क्या कर रही थी, वो साय कर रही थी, throw all, works again, sign of woe. यहाँ क्या कर रहे हैं, देखो, Earth fell her wound and nature from her seat, sign through all. यहाँ Milton की line है, Milton कह रहे हैं, अब actual में क्या है? यह जो line कब कही गई, इसका reference भी आद समझ दीजेगा. actual में क्या हुआ, कि जब Eve finally, जो apple है, forbidden tree का जो apple है, उसको खा लेती है, चुकि Saturn उसको manipulate करता है, तो जो destruction है, और जो destruction किसका? mankind का है, in the eyes of God, इश्वर की जो नजर है, उसमें जो destruction है, वो यहाँ दिखाई देता है, in lines में. बात के लिए, रहे friends, चलिए, बहुत सारे question बेड़ाई lost पे हो गए हैं, और काफी detail में हमने पढ़ भी लिया, आपने patience भी बनाए रखा पिड़ाई lost को पढ़ने के लिए, और इसका आपको बहुत बहुत आवार, बहुत बहुत धन्यवाद, और friends, अगर हाँ, अभी तक चैनल पे आफ फस्ट टाइम हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं, तो प्लीज गोएंड सब्सक्राइब दस चैनल, प्रेस लाइक बटन एंड शेयर दे चैनल to your friends, चलिए friends, मिलते हैं नेक्स लेक्शन में, इनके कुछ works सभी बचे हैं, तो friends, आज हम स्पेसरी डिसकस करने वाले हैं, paradise regained को, and Samson agonist को, friends, दोनों ही work बड़े important हैं, paradise lost के साथ साथ ये दोनों भी important हैं, और अक्सर इन में से भी questions पूछे जाते हैं, तो चलिए friends, इन में से हम कुछ point wise कुछ आपको important questions आपको बताता चलिए, friends, start करते हैं, देखें, सबसे पहले हम बात करें, paradise regained की, regained का मतलब होता है, friends, पुने प्राप करना, paradise जो lost था, वो master piece था, जो grand epic माना जाता है, और friends, paradise lost के बाद, अगर किसी work को, Hamilton की epic माना जाता है, तो वो paradise is regained, friends, action में ये 16, 71 में आया, और four books में आया, 16, 71 and in four books, four books में छपा, action में क्या होता, friends, जब पैड़ा lost, William, sorry, William Nicole reference, जब पैड़ा lost को complete कर लिया, लिख चुके, तो author के, John Milton के, एक friend थे, और वो थे friends, Thomas Elwood, Thomas Elwood, जो थे, उनको जब उसकी manuscript दिखाई गई, पैड़ा लास्ट की, तो उन्होंने कहा क्या कहा, कि, but what lost thou to say of paradise found, लेकिन, अब lost तो तुमने कह दिया, लेकिन अब जो paradise found है, उसके बारे में तुम्हें क्या कहना है, तभी Milton को idea आया, और उन्होंने, इस epic का, जो epic था, paradise lost, उसका second part उन्होंने लिखना सुरू कर दिया, तो इस तरह, जो paradise regained है, उसका जन्म हुआ, clear friends, और वो friend कौन थे, Thomas Elwood, और Elwood ने क्या कहा था, friends, बत वाट लॉस्ट दाओ, बत वाट लॉस्ट दाओ, बत वाट लॉस्ट दाओ, तुसे, paradise found, लेकिन paradise found के बारे में आपका, क्या कहना है, बात clear होगे, friends, अब Milton ने लिखना सुरू कर दिया, second part, जिसको paradise regained कहा जाता है, और actual में उन्हों ने ये कम सुरू किया था, begin, in 1668, 1668 में इसको लिखना सुरू किया, completed, in 1671, 1671 में इसको वो लिखके पूरा कर चुके, यानि तीन साल उन्हें इसको लिखने में लगे, 1668 से लेके, 1671 में उन्होंने कम्प्लीट किया, और फ्रेंट जो पॉब्लिश हुआ है, पॉब्लिश भी इसी येर में हुआ, यानि 1670 बूक इन फोर बुक्स, clear, एक लाइन में आपको चार क्रिश्चन मिल जाएंगे, देखे, bigger in 1668, completed in 1671, published in 1671, इन फोर बुक्स, बात के लिए, रेफेंट्स, एक्चुन में ये पैडाइस रिगेंड क्या है, it is a series of debates between Christ and Saturn, Christ और Saturn के बीश में जो debate रही है, उसकी जो series है, वो ही पैडाइस रिगेंड है, it is a series of debates, किस-किस के बीश फ्रेंड्स, एक Christ है और दूसरा Saturn है, बात के लिए रोगई है, चलिए, पैडाइस रिगेंड वोज मिल्टन्स फैब्रेट बुक, अब बात, अगर के किशन आता है, कि which book is called मिल्टन्स फैब्रेट बुक, तो यहां पैडाइस लॉस्ट में आफ कन्फ्यूज मत होना, पैडाइस रिगेंड, पैडाइस रिगेंड वोज मिल्टन्स फैब्रेट बुक, चलिए, इट लिख देता हूँ है, पैडाइस रिगेंड की जगा, इट वोज मिल्टन्स फैब्रेट बुक, बात क्लियर होँए, फैंड्स, एक्च्वल में यह जो बुक है, यह जो फो, इट सब फोर बुक्स, जो चार किताबे हैं, इसकी पैडाइस लॉस्ट, पैडाइस रिगेंड की, यह क्या बताती है, Temptation of Christ by Satan, क्लियर फैंड्स, इस पोर बुक्स, डिस्क्राइब्स, दर टैंप्टेशन ओफ सेड़ क्राइस्ट, बाइस सेटन, सेटन के द्वारा, क्राइस्ट का टैंप्टेशन, उसको यह बताती है, क्लियर फैंड्स, और यह जो पोयम है, Paradise Regained, यह डाइडेक्टिक रिमार्क्स से भरी होई है, डाइडेक्टिक कहते है, उब्देश आत्मक, और रिमार्क कहते है फिर स्टिपनी, जो उब्देश आत्मक इसकी शैली है, वो यहाँ दिखाई देती है, फुल ओफुब और यह डाइडेक्टिक रिमार्क्स, बात क्लियर हो गई है, डाइडेक्टिक रिमार्क्स से भरी हुई है, put in the mouth put in the mouth of Christ और किसके मुह से जो डाइड़किक रिमार्क्स यहां निकलते हैं वो किसके मुह से निकलते हैं वो Christ के मुह से निकलते हैं और जिसको मिल्टन ने क्या कहा है the son of God याद आ गया होगा पीछे हमने पेड़ाई lost में character लिया था Christ कौन था the son of God Christ clear वा फैंट्स तो चलिए इनको नोट कर लिजेगा और आगे बढ़ते हैं जो paradise regained है इसमें जो puritanism है वो reaches the climax in this epic इस epic में वो अपने climax पे पहँच जाता है क्या है फैंट्स? puritanism puritanism reaches the climax in this epic clear हो गई है और एक्च्वल में इसकी जो theme है ये भी मैं आपको बता दूँ इसकी theme जो ली गई है ली गई है friends first verse of the fourth chapters of St. Luke's Gospel एक एक सेंट रहे है, St. Luke's Gospel के जो first verse है, उसका जो fourth chapter से, जो fourth chapter के first verse से इसकी theme ली गई है, चाहिए पूरा point लिखे लेते हैं, its theme its theme has been taken from the first verse of the of the fourth chapter of St. Luke's Gospel clear reference St. Luke's के gospel का जो fourth chapter के first verse से इसकी theme ली गई है, ये जो पैडाइस रिगेंड है, ये ओपन्स विद जर्नी ऑफ क्राइस्ट इन्टू विल्डर्नेस आफ्टर वेप्टेस्टू ये जो सुरूवात इसकी होती है, इस पैडाइस रिगेंड की, वो होती है विद जर्नी ऑफ क्राइस्ट Jesus Christ की जर्नी से इन्टू विल्डर्नेस आफ्टर after his baptism बात क्लियर हो गई है, अब इसके अगर है important characters की बात करें, तो इसके important characters कौन कौन से हैं, उसमें फिंट से, एक तो Christ और क्राइस के साथ साथ कौन हैं शेतन? दा अल्माइटी फादर अल्माइटी फादर है इसके अलावा मैरी है और बेलियाल है यह इसके इंपॉर्डेंट करेक्टर से है इसके बाद हम डिसकस करते हैं संसन अगॉनिस्ट को यह नोट कर लीजेगा जो एक और इंपॉर्डेंट वर्क संसन अगॉनिस्ट इसको भी हम यहां पॉइंट वाई डिसकस करते हैं देखिए यह पॉब्लिश हुआ 1671 यानि थर्ड फेज ऑफ और थर्ड फेज में थी इंपॉर्डेंट वाक्स आए थे प्रडाइज लॉस्ट था प्रडाइज रिगेंड था एंट संसन अगॉनिस्ट था किलियर रेफ्रेंस 1671 1691 में हुआ यह एक ड्रामा है और ड्रामा क्या है और ड्रामे में भी फ्रेंट्स ट्रेजडी है इन ब्लैंक वर्स ब्लैंक वर्स में जो लिखी गई है क्लियर फ्रेंट्स इसकी जो थीम की अगर बात करें तो इसकी थीम भी बिब्लिकल है बिब्लिकल इसकी थीम है क्लियर फ्रेंट्स अब एक्च्वल में क्या था देखे मैं बताता हूं कि जो इस ड्रामे की जो ड्रामा है संसन अकॉनिस्ट इसमें जो घटनाए है वो इंसिडेंट्स से वो थर्टीन, फॉर्टीन और जो शिक्स्टीन थे चैप्टर है और किसके फ्रेंट्स बुक आफ जजजज वाइबल में एक बुक है बुक आफ जजजज उसके चैप्टर थर्टीन, फॉर्टीन और जिक्स्टीन उसमें जो घटनाए है वो इसकी थीम है एक पॉइंट यहां निकल कर आता है कि दा इंसिडेंट्स मेंसंड इन दा ड्रामा इस ड्रामे में जो इंसिडेंट्स यहां मेंसंड की गई है आर बेज़ड ओन किस पर फ्रेंट्स बताई थर्टीन ओर्टीन एंड सिक्स्टीन चैप्टर्स ऑफ बुक आउ जजजज बात किलियर हो गई है समय में आ गई है कहां से थीम है इसके इलावा यह तो इसकी थीम हो गई है में सोर्स हो गया इसके नावा एक सोर्स और है इसका इस प्ले का वो है फ्रेंट्स हिस्ट्री ओफ सेंप्सन बाई कॉल्स अनदर सौर्स हिस्ट्री ओफ सेंप्सन और इसका सोर्स रहा है देखिए इस प्ले में क्या रिफ्रेक्ट किया गया है यह प्ले जो बताता है आपको यह बताएगा डिसेप्शन ओफ सेंप्सन सेंप्सन के साथ जो धोखा हुआ है उसको बताता है और कौन करता है उसको उसका जो धोखा हुआ है वो उसका उसकी जो एक्चुल में वाइफ है वो उसके साथ धोखा करती है क्लियर और यह जो सेंप्सन था कौन था फ्रेंड्स यह हिब्रू था यह भी मैं चली लिख देता हूं दा हिब्रियू और जो वाइफ थी उसकी वो कौन थी फ्रेंट्स वो फिलिस्टाइन थी और वाइफ का नाम था फ्रेंट्स डैलीला खिलियर जो डैलीला था अब देखे एक्चल में क्या था हिब्रु कौन हो गया संसन पलिस्टाइन कौन हो गयी उसकी वाइफ डैलीलिया जो डेलिलिया है वो अपने हस्वेंड को यहाँ धोका दे देती है वो अपने हस्वेंड के साथ चीट करती है और उसको जो पलिस्टाइन आर्मी है उसके वो इसको पकड़ लेती है और इसको बंदी बना लिया जाता है clear friends तो यही धोका जो हुआ संसन के साथ उसी को यहां और ने वर्णन कर दिया और एक्च्वल में जो यह यहां जो करेक्टर है इसका यानि संसन इस संसन में फिर्ण्स इंडॉमिनेटेबल करेज इंडॉमिटेबल करेज इंडॉमिटेबल करेज यानि अदम्य साहस जिसे आप कहते हैं और ग्रेट फिजिकल स्ट्रेंथ यह ग्रेट फिजिकल स्ट्रेंथ का और इंडॉमिटेबल करेज करेज का यह एक सिंबल रहा है जो संसन था यह इसका प्रतीक रहा है अदम्य साहस का और साहस के साथ सारीजिक शक्ति का बहुत इक शक्तिक आई प्रतीकर है Conference Samson अब जो इसकी ताकत थी जो इसकी पावर थी वो कहां थी Friends इसके बालों के इंदर इसके जूड़े में इसकी ताकत थी Clear? The secret of his powers lay in his laws His laws Clear हो गई है अब actual में क्या हुआ जो Deliria थी Deliria casual कर देती है Samson को कि अपनी जो secret of power है उसको reveal करने के लिए वो से मना लेती है और Samson अपनी जो power है उसका जो रहसे है वो Deliria को बता देता है और Deliria क्या है एक faithless woman अपने husband के लिए वो prove होती है एक बेवफाई कर देती है अपने husband से और जो secret था इसकी power का वो अपने जो लोग थे उसके उनको बता देती है और इस तरह जो Samson है वो defeat कर लिया जाता है उसको हरा दिया जाता है और गाजा में जो Palestine है वो उसको पकड़के गाजा में उसको बती बना लेते हैं बात के लिए होगे इफेंड्स तो चलिए भी point note कर लेते हैं डैलीलिया डीलाई लाई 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 ये प्रूल्स फेथलेस और रिवेल्स दस सिक्रेट चूँ हर पीपल सेमसन अब सेमसन को क्या कर लिया जाता है सेमसन को बंदी बना लिया जाता है के ये फेंड्स वोस टेकन प्रिजनर एट गाजा बाई प्लिस्टाई ये फिलिस्टीनी लोग हैं वो उसको बंदी बना लिया जाता है कहनी समझे में आ रही होगी नहीं समझे में आ रही है मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा समझे में आ रही है कि नहीं आ रही है जो प्ले है फेंड्स ये play represent करता है Samson को एक prisoner एक गाजा में और कैसे वो एक जो work house है work house में एक laborer की तरह वहाँ उसको काम करते हुए इस play में दिखाया जाता है यानि बंदी बनाने के बाद वो उससे work house में काम करवाते हैं और last my friends एक जगा अपनी शक्ती का प्रदर्शन करना होता है इसको Samson को तो शक्ती का प्रदर्शन करने के दोरान वो crush to death हो जाता है play के last में in the last Samson crush to death clear वो अपनी शक्ती का प्रदर्शन कर रहा था तो pillars वो हिल जाते हैं और जो पूरी building है वो उसके उपर गर जाती है तो यह story आपको clear हो रही होगी समझे में आ रही होगी पूरा play पढ़ने के जरुवत नहीं है जो point मैंने बताए हैं बसीनी को आप study कर लीजेगा और इस play में भी author की जो author ने जो three classical unities है उनको follow किया है भी आपके यह रहे हैं इसके नावा डॉक्टर जॉन्ससन ने एक रिमार्क किया उनोंने इस प्ले को दिफेक्टीव बताया डिफेक्टीव इन एक्षम डॉक्टर जॉनसन ने एक्षम और वो एक्षम में डिफेक्टीव जो बताया उनोंने कहा कि इसमें बिगनिंग है और इसमें एंड लेकिन इस प्ले के अंदर जो मिडिल है वो गायब है क्लियर इप है कि बिगनिंग एंड दा एंड लैट और मिडल कि बात क्लियर होगी फ्रेंड डॉक्टर जॉंसन ने कहा कि इसमें बिगनिंग भी है और इसमें एंड भी है अंत भी है लेकि इसमें जो मिडिल है वो यहां कहीं दिखाई नहीं देता है यह जो ट्रेजडी है यह हिप्रू है पर निया है बात क्लियर होगी फ्रेंड और ये इसी के साथ साथ एक साथ एंप मॉड़न फैक्टर यह हैं इंपॉलड पॉइंट यह हैं कि यह जो ट्रेजडी है वह उसकी आठेस का वाधिक पर आपक्डार ग्राफिकल अल्यमेंट्स यहां इस ट्रेजडी में वातर खाय म सोज आटो बेग्राफिकल आइडिमेंट्स क्लियर तो बात समझ में आई होगी आपको इंजोई कर रहे होंगे पढ़िया सीख रहे होंगे और इसी के साथ साथ जो आपकी preparation से हैं वो भी मैं आपको easy बना रहा हूँ आप easily अपनी तैयारी को कर पा रहे हैं friends आपको lecture कैसा लगा अपना कमेंट मुझे जरूर दे अच्छा लगा तो भी दे और खराब लगा तो भी दे साथ में reason भी बताएं ताकि जो आने वाले वीडियो लेक्चर्स हैं उनमें quality और improve की जा सके तो friends I hope आप अच्छे से enjoy कर रहे होंगे अच्छे से पढ़ रहे होंगे और friends सर्दी बहुत हो रही है अपना धियान रखिएगा कर्ब कपरे बढ़िया से पहनिएगा ताकि सर्दी आपको असर ना दिखा पाए तो चलिए friends और हाँ अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं तो friends please subscribe करें like करें और इसको अपने friends को share करें और friends 1K के बड़े करीव हैं हम तो friends इसको subscribe करें ताकि 1K का जो टार्गेट है हमारा वो जल्दी से अचीव हो चलिए friends मिलते हैं नेक्स लेक्षर में now thanks for watching this video हेलो friends हम सीख रहे हैं जॉन मिल्टन को और friends मिल्टन की बायोग्रफी important works और बहुत सारी चीज़ें हमने सीखी friends आज हम जॉन मिल्टन पर पॉइंट वाइज किस्टन से कुछ उनको डिसकस करते हैं friends आज का लेक्षर बड़ा interesting होने वाला है सासथ बड़ा ही important होने वाला है तो चरिए start करते हैं लेकि मिल्टन पर एक sonnet रही है जिसका title है to Milton London 1802 यह किस ने लिखी friends यह लिखी William Pursworth ने a sonnet to milton london 1802 by William Pursworth प्रियर है बड़ friends milton को poet of steed fast will and purpose कि एक ऐसा poet जिसकी जो will है इच्छा सकती है वो द्रड़ है और जो परपज है वो द्रड़ है यह किस ने कहा है यह critical comment किया W.J. Long जी हाँ जिसकी आप history of English literature पढ़ते हैं William J. Long वो एक बड़ी क्रिटीक रहे है तो उन्हों नहीं यह कमेट किया milton is the poet of steed fast will and purpose परपल्स कि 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 प्रेंट्स एक और क्रिटीकल कमेंट डबलू जै लॉँंग नहीं कि क्योंकि Milton की जो human है he must know the best in humanity क्योंकि Milton एक human था because Milton's human because Milton is a human he must know the best in humanity इसलिए वो humanity में जो मानव जाती है उसमें जो सबसे अच्छा है उसको वो लेखाया है clear? because Milton's a human he must know the best in humanity W.J. long और ये दोनों ही comment long के रहे है उपर वाला comment भी फ्रेंट्स long का है clear और नेचे वाला है इसके बाद एक और comment रहा है comment के आ रहा फ्रेंट्स मिल्टर ने खुद कहा कि the abilities of the poet की एक poet की जो योग्यताई होती है are the inspired gift of God वो इश्वर का एक प्रेदित gift होता है rarely bestowed जो मुश्किल से ही किशी को मिलता है the abilities of the poet are the inspired gift of God are inspired gifts of God क्या कहा फ्रेंट्स यहां देखे जो योग्यताई है of the poet एक poet की जो योग्यताई है वो एक inspired gift of God वो इश्वर का एक प्रेदित उपहार होती है rarely bestowed कि जो मुश्किल से ही किसी को प्रदान किया जाता है यह किसने कहा फ्रेंट्स said by Milton कि बाच क्लियर होगी है हम point wise यहां है डिसकस कर रहे है फ्रेंट्स लाइसिडास में मिल्टन ने जो अपने poetry पर views हैं किस पोइम में दिये हैं लाइसिडास में प्रेंट्स इन लाइसिडास मिल्टन गेव his views on poetry बात क्लियर हुई मिल्टर ने इसी बात को कहा है और उन्होंने कहा कि the spirit of lord is upon me कि जो देवी ये शक्ती है जो देवी आत्मा है जो देवी आशिरवाद है वो मुझे मिला हुआ है Milton said the spirit of lord is upon me is upon इसके लावा मिल्टर्म का जो style है उसको सब्लाइम कहा है सब्लाइम कहा है सब्लाइम कहा है और वो किस ने कहा है किसी क्रिटीक ने रिमार्ट किया कि इस इस्टाइल वॉज सब्लाइम करो क्रिटीक कॉल ते फेंस वो कि टीक डॉलू जे लॉज थे रिजस्टाइल वॉज सब्लाइम लॉंग में कहा अबाउट मिल्टन बात क्लियर होगी फ्रेंट्स क्लियर हो रहे हैं समझ आ रहे हैं हो गया ही हो चलिए नोट करते चलिएगा ससा देखिए लॉंगे विल्टन की एक पोएम रही है और जो क्रिस्मस के दिन उन्होंने लिखी किस्मस पर उन्होंने शुरू की और वो किस्ट वो क्या दिन था फेंट 25 दिसंबर 16 29 31 में 25 दिसंबर कॉनो ने शुरू की वो पोएम कान सी थी हो थी दा ओर उन्होंने प्राइस्ट नेटिविटी यह एफिए प्राइस मि प्राइास्ट नेटिन यह टिसंबर 25 16 29 कि आदी थार प्राइस्ट पांध टूरू और उन्होंने तूर एठ्वाटि एजएग ओस्ट्राइस्ट. इजजग्लेट्ग्ध। चोटी सी पोयम रहिये लेकिन बड़ी इंपोयम रहिये, The Ode on the Morning of Christ's Nativity. The Ode on the Morning of Christ's Nativity. मुलिटन का जो मास्टर कहा जाता है एक poor. एकुल्मोन मिल्टन ने लोग इनस को फूलो किया और मिल्टन का जो मास्टर था, वुथा Spencer. क्लिर फेंसर को ही खौरा, जो गुरू है, वो मालती थे. क्लियर फेंसर टिस्पेंसर वोव मिल्टन्स मास्टर. और स्पैंसरत जान गए होंग्य फेरी वीश्म वाले एडवन्ड स्पैंसर की बार हो रही है है क्ला प्रोफ कीटिग रहे इक पोप्ट रहे प्लेड रहे थे तो ट्राइडन ने मिल्टन के वाले में कुछ कहा और वो क्या कहा कि इस मैन कट्स अस ओल आउट एंड एंसन टू इस मैन कर्ट्स अस कि यह आदमी हमें काट देता है कर्ट्स अस ओल आउट एंड एंसन टू कि यह जो आदमी है यह हम सब में अब में और जो एंसन पोईट्स रहे हैं उन सब में क्या है यह सुपर है सुपीरियर है यह किस ने कहा ड्राइडन ने कहा अबाउट मिल्टन बात के लिए हो गए फ्रंट्स मिल्टन की एक पोईम और रही है कि मि थोट आपईसा माई लेट स्पाउस सेंट इस पोईम में मिल्टन ने किसको सेलीवेट किया एक्च्छोल में यह उनकी वाईब को सेलीवेट की गई है लेकिन आप क्योश्चन उठता है कि यहां कौन students को सेलीवेट की चलिए सोचेगा तब तक मैं टाइटल लग देता हूं पोइम का मी थोट आइसा माई लेट एस्पाउस्ट सेंट मी थोट आइसा माई लेट एस्पाउस्ट सेंट यह टाइटल रहा है इन्स का और यह जो nuo को सेंट वाइव को से libra बता दीजिए Aww सेगंड वाइप का नाम, एलिजाबेट, मिन्सर, बात क्लियर हो गई फ्रेंट्स, एलिजाबेट, मिन्सर, फ्रेंट्स, आई होप आपकी जो प्रिपरेशन से जो तैयारी है, वो बहुत अच्छी चल रही होगी, और देखिया, अच्छी चल रही होगी, आई होप, लेकिन हो सकता आपने कुछ उसमें, कुछ वो स्लो हो गई हो, चुकि अभी अद्वर्टाइ तो फ्रेंट्स, अपनी तैयारी को बिल्कुल भी स्लो मत होने देना, स्लैक मत होने देना, क्योंकि जो सकस्स है, वो इजी नहीं होती, हो सकता है, आप सोच रहे हों कि अभी अभी बाद में एक्जाम सोंगे, या भी तो पॉम भी नहीं भरे गई है, तो थोड़ा चलो, जो है, कंट्यूनर्स बनाए रखेगा, कि तैयारी रहेगी, तो कंट्यूनर्स तैयारी से ही आप सकस्स कर पाएंगे अपको, और फिर्ट से एक बात और, जी आई सी का एडवर्टाइजमेंट निकला हुआ हुआ है अभी, कल ही वो रिलीज हुआ है, उसमें लेक्षर की व एक पुराना एडवर्टाइजमेंट था, वो मैं भी एक्जाम में बैठा था भाई चांस, तब तक मैं बेसिक में जॉब कर रहा था, तो अब वहां के भी कुछ experience मेरे पास है, शेयर करने के लिए आपको, और अगर आप चाहाद कोई हो सकते हैं, मेरे कुछ subscriber ऐसे हो, मेरे friends कुछ ऐसे हो, जो तैयारी, GIC की भी करना चाह रहे हूं, एक friend का तल कमेंट भी आया था, तो अगर आप interested हैं और जानकारी चाहते हैं, उस तैयारी के लिए कैसे करें, क्या करें, क्या पढ़ें, ये तो पढ़ी रहे हैं, इसके अलाबा हम और कैसे पढ़ी हैं, तो मुझे comment करके आज जरूर बताईएगा, ताकि मैं उस पर भी आपको जरूर लगी, तो मैं उस पर नहीं interested है, तब भी, clear friends, तो चलिए अपने यहां point को आगे बढ़ाते हैं, देखिए एक poem रही है, sorry, एक prose work रहा है, aeropacity का, उसमें Milton ने किसकी freedom को बताया है, वहां वो बात करते है, freedom of press की, clear, यानि aeropacity का में, he highlights the freedom of press, और press के साथ साथ एक चीज़ और है, वहां जो licensing act था, जहां हमने approach work discuss किये थे, वहां इस point को हमने discuss किया था, तो जो वहां licensing act के थूरू, वहां जो books थी, publishing थी, उस सब पर ban कर दिया गया था, press even ban कर दी गई थी, तो उसके against, उस freedom of press के लिए, उन्होंने ये जो pamphlet था, aeropacity का, ये दिया, clear reference, चलिए, ये तो आपको clear point इसको लिख में जरूत नहीं है, चलिए आज के लिए एक और question है आपको, हलाकि इस question का answer आपको हो सकता है, बहुत सारों को पता भी हूँ, question ये है कि मिल्टन की जो three wives है, first, second, third, उन तीनों को आपको sequence में मुझे बताना है, first कौन सी है, second कौन सी, और third कौन सी, ये मुझे comment करके जरूरू है या नहीं कर रहे है, वीडियो लेक्षर देख भी रहे है या नहीं देख रहे है, देखे मिल्टन एक फ्लेचर रही है, फ्लेचर की एक पोएम रही है, उससे भी बड़ी inspired रही है, उसका भी मिल्टन पर influence देखा जाता है, और वो जोन फ्लेचर की कौन सी पोएम है, Christ, Victory and Triumph, Milton was influenced by John Fletcher poem और कौन सी पोएम थी फ्लेचर की, Christ, Victory and Triumph बात के लिए हुई, दाइसॉल वाज लाइक स्टार एंड ट्रेट अपार्ट, ये फ्लेच दाइसॉल, यहां पे जो वर्ड आया है, दाइसॉल, चलिए मिलिक देता हूं पहले, वाज लाइक स्टार एंड ट्रेट अपार्ट, ये दाइवर्ड किस के लिए आया है, बताइए, क्रिश्चन है कि दाइसॉल वोज लाइक स्टार, कि आपकी जो आतवा है, वो एक स्टार के समान थी, और ड्वैल ट अपार्ट, वो कहीं दूर रहती थी, ये वर्ड जो आया है, फ्रेंट्स, ये आया है मिल्टन के लिए, और ये कौन सी पोयम की लाइन है, ये है, क्रिश्चन है, क्रिश्चन है, टू मिल्टन लंडन 1802, हमने शुरू में जो बात की थी, मिल्टन की, उसी पोयम की लाइन है, और ड्राइटर कौन है, इसके इसके राइटर है, फ्रेंट्स, विल्यम बार्सवार्ट, क्लियर, टू मिल्टन बाइ एक टीन जिरो टू बाइ विलियम पार्सपार्ट के लियर और इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात इन्होंने कही है क्या कहा है यह यह दा लॉवलियस्ट ड्यूटीज ओन हर सेल्फ डिड ले यह दा लॉवलियस्ट ड्यूटीज और हर सेल्फ डिड ले यह भी इसी पोएम की लाइन है उपर वाली पोएम की टू मिल्टन की और यहां जो देखिए लॉवलियस्ट ड्यूटीज कहा है लॉवलियस्ट कहते हैं सबसे चोटी और ड्यूटीज है सबसे चोटे का इस पोएम में यहां एक रफरेंस दिया है विलियम वर्टसवर्थ ने उन्होंने कहा है कि एक दोर वो था कभी कि जब जो जॉवलियस्ट ड्यूटीज यहां इस के लिए रफरेंस के लिए यहां आया है में देखें मिल्टन का जो स्टाइल है उस स्टाइल को सब्लाइम कहा जाता है मिल्टन स्टाइल वस कॉल्ड सब्लाइम और मिल्टन की स्टाइल को सब्लाइम किस ने कहा सब्लाइब कॉल्ड बाई कॉम्टन रिकेट कॉम्टन रिकेट ने मिल्टन के स्टाइल को सब्लाइब का देखिए मास्क लिखने का पर चलन है और जो मास्क है वह इंग्लेंड में वह कहां से आया वह इटली से आया मास्क इंग्लेंड केम फ्रॉम इटली मास्क जान गए और नहीं जाने हैं तो एक फॉर्म सफ लिट्रेचर एक सिरीज है और उसमें एक प्लेइलिस्ट है उसमें आपको जो फॉर्म सफ लिट्रेचर हैं महां डिसकस की गई हैं महां से आप पूरा लेक्चर देख सकते हैं और एक जो और है जो description है हर वीडियो का उसमें जितनी भी playlist है उन सब का link मैंने provide कर आया है आप किसी भी video के description में जाएंगे तो आपको सारी videos का वहाँ सारी जो playlist है उनका link आपको मिल जाएगा जो भी वहाँ playlist देखना चाहते हैं जो भी topic करना चाहते हैं वहाँ से कर सकते हैं और फ्रेंस मास की बात हो रही है तो चलिए एक अभी कमेंट किया था किसी फ्रेंट ने कल वो जानना चाह रहे थे कि प्रॉब्लम प्ले क्या होते हैं तो चलिए मैं बता देता हूं ब्रीफ लिया हाँ जिकमें जो समाजी बुराईया हैं उनका कोई ओथर वर्णन करता है और किस सेंस में ताकि वो लोगों के सामने आए उसमें रिफॉर्मेशन हो सके सोसल प्रॉब्लम की अगर बात करें सोसल प्लेज की बात करें तो जॉन गाल्सवर्दी के जो प्लेज रहे हैं वो जादतर प्लेज वो सोसल प्रॉब्लम को डिल करते हैं जैसे जस्टिस है जस्टिस एक नियाए व्योस्ता पर चोट है जो नियाए था अंजस्टिस सोसाइ में था उसको बताता है एक Rudi इस प्रॉल्म सोते हैं जो चार्ल्स डिकेंस एक काफी सारे लाज्य व्योंकि नहीं है वो भी सामाजिक बुराइब और रहे हैं क्लियर समझ आया होगा चलिए आके बात करते हम मिल्टन की जो होर्षण पोएंस हैं वो उन पे किसका प्रभाब देखा जाता है मिल्टन की होर्षण प्रभाब कांज सी यह वो पोएंज जब मिल्टन horseon में रह रहे थे मिल्टmist alarना नमें जो poem लेको horse और crayon कि तो वो को मिल्टन्स Woah sun कि Azure ने तेखें वह जो रही है वह Elisabeth न रही है Elisabeth in nature कि लिया वह एलिजाबेटन रही है है हाव स्वीट इज डिवाइन फ्लासफी जो डिवाइन फ्लासफी है जो देव यह फ्लासफी है वह कितनी स्वीट है यह कौन सी पोएम की लाइन है फ्रेंड्स यह देखें कॉमस है मिल्टन की पोएम उससे लिव गई है हाव स्वीट इज डिवाइन फ्लासफी जो डिवाइन फ्लासफी प्रॉम कॉमस बाई मिल्टन प्लियर फ्रेंड्स ग्रेट प्लेग आया था लंडन में फ्रेंड्स वो कब आया था ग्रेट प्लेग इन लंडन इस जो ब्रेंड प्लेग आया था वो आया था देखें 16.65 से लेकर और 16.66 तक बो रहा लंदन नहीं और चलिए बात प्लय की हो रही तो यह भी मैं बता दूं क्रेट प्लेट के सासर ग्रेट फाय भी लंदन चैनल सिक्षीर आ जलsh वह वह पायर्ठ है इता हुए इलंत लंदन और वह रही थे ती रोज ने जो ब्रेट video सिंद gesch़ लेका जैनल harsh 1986 सेप्टेमबर 16-16 तक रही और फ्रेंट्स जो एक ग्रेट प्लेग था देखिए इसको प्लेग क्यों नाम दिया गया प्लेग प्लेग जानते हैं बिमारी होती है जो चुहें के उपर एक पिस्सू पाया जाता है उसमें इसके जो वाइरस है प्लेग यह होता है और फ्रेंट् तो इसका जो रिजर्ट यह रहा था कि लगबग एक लाख डैथ हो गई थी वहाँ इंग्लेंड बे और जो अब आब यह समझ सकते हैं कि जहां 20% पॉपॉलिशन जो हो मर गई हो प्लेग में तो कितनी बड़ी वहाँ मेमारी वह फैलियर ही होगी और फ्रेंट्स इसके 30,000 पीपल जो हैं वो बेगर कर दिये थे बहुत बड़े लेवल पर यह फैली बहुत बड़े पैमाने पर फैली और अगर रिकॉर्ड डैथ की बात करें तो यहां केवल 6 डैथ जो हैं वो रिकॉर्ड की गई हैं लेकिन एक्च्वल में तो टॉल्स बहुत जादा रही दूल रहा है यहीं कल दॉल को का सब्सक्राइब तो अज हमें सब्सक्राइब बहुत सारे आई होगा यहीं कंप्लीट करते हैं और पर इसके बाद मुझे लगता है बस एक लेक्टर और आएका 25 to 30 या 40 minutes तक maximum उसमें आपका मिल्टन जो है वो complete author cover हो जाएगा और इसके बाद आप कुछ friends के suggestion थे कि हमें William Shakespeare शुरू कर देना चाहिए आप मिल्टन पहले चाहते हैं या शिक्षपियर पहले चाहते हैं मुझे कमेंट करके अपनी राय जरूर बताईएगा जो जिस चीज़ की जादर डिमांड होगी जादर आप जो डिमांड करेंगे वह मैं पहले शुरू करते हैं तो कम से कम एक महीना आपको विल्यम शिक्षपियर कवर करने में लगे मैं लेकिन विल्यम शिक्षपियर पर हर जो लेक्ट्र होगा वह यूनिक होगा और आप कहेंगे की मज़ा गया of our Can MARK में अपनी रा मुझे जरूर घ्रओं क्या चाहते हैं पहले शुक्षी और चाहते जोन जाते हैं पिजीटी में यह जो गाल्सवर्दी वह नहीं आएंगे तो जैसे आप चाहते हैं बता दीजेगा चलिए आज का लेक्षर यहीं कम्डीट करते हैं मिलते हैं और फ्रेंड अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक पर वाचिंग वीडियो हैं एलो फ्रेंड्स हम सीख रहे हैं जॉन मिल्टन को और आज के लेक्षर में हम जॉन मिल्टन पर कुछ इस्पेशल कृश्टन लाए हैं सारे कृश्टन पॉइंट वाइज होंगे और उनको हम एक एक कृश्टन को डिसकस करते चलेंगे फ्रेंड लेक्षर बड़ा इंट्रिस्टिंग एंड वेरी इंपॉर्टन होने वाला है तो लेक्षर को सुरू से लाज तक देखेगा आपको कई इंपॉर्टन पुश्टन आपको मिल जाएंगे अपने एक चांस के लिए फ्रेंड्स एक ओथर ने मिल तन को कहा है कि mighty-mouthed inventor of harmonies और किसने कहा है और इसी के साथ एक और कमेंट दिया कि God gifted organ voice of England कि England की एक God gifted voice clear friends और mighty-mouthed inventor of harmonies की harmonies का एक ऐसा inventor जो mighty-mouthed है क्लियर वो यह जो कमेंट रहे हैं यह किसके रहे हैं चले में लिख देता हूं तब तक आप सोचिएगा कि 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 माइटी माउंथ इंवेंटर और हार्मनीज माइटी माउंथ इंवेंटर और हार्मनीज और इसी के लाबाद दूसरा क्रिटिकल कमेंट रहा है कि God gifted organ voice of England ये दोनो ही जो कमेंट रही है ये ये लिचल मिल्टन की एक लेटिन पोएम रही है एफेंड्स ओन देखें एडवर्ड किंग की डैथ पे एक इलेजी लिखी मिल्टन ने और इलेजी क्या मोनोडी उसको इलेजी और मोनोडी माना जाता है टाइटल आप समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ इसी के साथ साथ एक लेटिंग पोएम भी मिल्टन ने लिखी और किसकी डैथ पे एडवर्ड किंग जो उनका फ्रेंट था जो मर गए थे उनकी डैथ और क्या टाइटल था उसका चलिए उसको भी हम बात कर लेते ह on the death of his friend Edward King और वो पोयम थी जो लेटिन पोयम थी उसका टाइटल था फ्रेंट्स एपी टैपियम डैमोनीज एपी टैपियम डैमोनीज क्लियर फ्रेंट्स वर्ट्स लेटिन है तो समझ नहीं आएंगे क्या इनका मीनिंग है हमें टाइटल लेट कर लेजिए बस देखे मिल्टन ने जो एक अटेक किया है और करफशन इनच चर्च में चरचमिन में बहुत ज्यादा करुम्राइब औहा गया था तो मिल्टन ने एक माजिय को और औह इस उस में wow किया है और किको और लग्मी रहा है कि लो रहा है में इन गीन किया, करप्शन इन चर्च पे हैं। और रिफॉर्मेशन। कर गले सिर्फॉर्मेशन कर लिए भलर व्यक् extensively कि एयर आमेशन। का यहां से आया आया और यहोस्ट के पाध किया है जाते हैं अर य४एगस। आर्योपाईगस एक फ्रेंड्स है एक चुर में जहां जो हाईएस्ट गवर्मेंट कॉंसल से वह बैठा करती थी और बाद में जो जुदिसियल कांसिल है वहां बैठा करती कहां तो वहीं से मिल्टर ने टाइटल लिया है इरोपैजिति का वह इसी हिल जो एरोपैगस है यहा याद आ गया था तो इसकी मैंने एरोपेगस आपको बता दिया रूपेगस क्या है अहिल कि ऑन विच कि एक हिल जिस पर क्या होता था वह साइटेड दा हाइस्ट गवर्मेंट कांसल कि अब बैठा करती थी और इसी के साथ साथ बाद में कौन बैठा ने लगी फ्रेंट्स लेटर अज जूदीसियल कोल्ट यह यह बैठा कि अध्लियर हो गई है मिल्टन की पोईट्री को कहा है कि मिल्टन्स पोईट्री एक्ट एज एन इंकेंटेशन कि मिल्टन की पोईट्री को इंकेंटेशन की तरह काम करती है मिल्टन की पोईट्री यह कमेंट रहा है मेकाले का मप्लियर रफेंट्र्स मेकाले मिल्टन की एक्ट्री एक्ष लाइकन इंकेंटेशन एक्ष एज एंड एंकेंटेशन कि हमें नरक में रेन करना चाहिए, हमें शाशन करने दू नरक में क्योंकि यहां रहने के लिए, आराम से रहने के लिए बहुत सारा कांटेंट है यह जो कोटेशन रही है, यह फ्रेंट्स कौन कहता है पेडाल लास्ट में, यह कहता है ल्यूसिफर, क्लिया फ्रेंट्स, लेट अस रेन इन हल, यह जो में लेक्ष जुट हो, से एके लेक्यू सिने हैं लुटाने के लिए रिसे लिए का। अुटेझ वर उन्यूस हूर ऍारेंट्स, बिस average लिए हैं लिएफिंब के नियुक्सीफर इन पैरडाईज लास्ट आद कि लिए होगी फैंट्स मिलतन का एक केरेक्टर था और वह केरेक्टर कहा था फैंट्स वह ब्लाइंड था के मिलतन की एक प्रेमरही ہے जो जिसमें a 미लतन की जो इस आड़िंट्ट में अनुसमें Milton की जो wife थी Mary Powell उससे जो उसकी अन्बन थी वो बिलकुल faithless वहाँ उस character की wife को Milton ने दिखाया है चुकि Milton खुद अंदे थे तो Milton ने अपना जो character था उस poem का उसको भी blind दिखा दिया और जी हां किस poem की बात हो रही है किस poem का जो character था वो blind था वो था friends Samson Agonist Samson Agonist का जो character है जो Samson है वो एक blind character friends रहा है और वो blind सुलू से नहीं था ये भी मैं बता दूँ वो actual में friends क्या हुआ था blind कैसे हुआ वो ये भी एक कहानी है ये मैं बता देता हूँ आपको देखी जो डे देखी पूर था Samson तो friends डेली ये क्या करती है उसको अपनी गोद में उसको वो कर देती है means उसको एक false love दिखाती है और जब वो सोजाता है उसकी गोद में ही तो अपने एक नोकर को बुला लेती है और उसकी जो बाल है उसका जो जूड़ा है उसको वो कटवा देती है और तो जो पूरी पावर थी संसं की वो सारी पावर कहा थी वो उसके बारों में थी उसके बाद जो उसके लोग लोग हैं डाली लिया के यानी Philistine ी वो उसको capture कर लेते हैं और उसकी आखें के उसको अंधा कर देते हैं तब जाकि संसं जो है वो ब्लाइंड हो जाता है क्लिया रफेंट्स तो जो ब्लाइड करेक्टर है संसन का वो कौन है वो फ्रेंट्स संसन है संसन इस आप लाइन करेक्टर सौरी नॉट इस वोज आप लाइन करेक्टर इन संसन अगरनेस संसन अगरनेस्ट इस पात के लिए हुए फ्रेंट्स चलिए आगे बढ़ते हैं प्रोफेशन प्रोफेशर डॉसन ने मिल्टन की जो कंपैरेजन किया है मिल्टन का मिल्टन को उन्होंने होमर और जो वर्जल रहे हैं उनके बाद उन्होंने मिल्टन को रखा रहे हैं प्रोफेशर डॉसन ने हुट मिल्टन नेक्स्ट तू होमर और वर्जल के नेक्स्ट उन्होंने इनको रखा है मिल्टन वोज पैश्योनेट मैन फू लिव्ड इन पैश्योनेट टाइम कि मिल्टन एक पैश्योनेट मैन था जो शीर अव्यक्ती था वू लिव्ड इन पैश्योनेट टाइम ने रहा है यह किसका क्रिटिकल कमेंट है यह जॉन बेली रहा है फिंस जॉन बेली ने इस कमें को दिया मिल्टन के लिए मिल्टन वोजे पैस्योनेट मैं वो लिवड इन आ पैस्योनेट नहीं कि मिल्टन एक पैस्योनेट मैं था पैस्योनेट व्यक्ति था जो पैस्योनेट टाइम में रहता था जॉन बेगी कि मत क्लियर होगे फिर्ण्स एक कोटेशन रही है और काम और माइंट और जो मन की शांती और पैसन इस्पेंट मन अगर शांत हो गया तो जो सारा पैसन है वो स्पेंट हो जाता है क्लियर ये कौन सी कोईम से लाइन रही है ये फिर्ण्स से रही है और काम और माइंट कि और जो मन की शांती है मन के शांत होते ही और पैसन इस्पेंट सारा जो पैसन है जो जो से वो खत्म हो जाता है ये किसकी लाइन रही है फिर्ण्स सेंसन अगरिस्ट की कि एफिर्ण्स मात किलियर है चलिए नोट कर लीजेगा इनको फिर आगे बढ़ते हैं भरी दो पैरी में भी अंदेरा ये लाइन रही है फिर्ण्स सेंसन की और जब सेंसन की आखे निकाल दी जाती है जब संसन अंध्य हो जाते हैं तब यह लाइन को कहते हैं और डार्क ड अमिद अब बलाइ बलाइ अब बलाइ अब बलाइ बलाइ अनुन सेंसन अकॉनिस की एक बड़ा ही फेमस एक फ्रेज रहा है और वो क्या रहा है प्रेंट्स टी यर्स सच एज एंजल सुभी कि आशू जैसे की एंजल्स ब्रोड़ें जैसे की देबतार होते हैं बस्ट फॉर्ट एक लास्ट वह अंत्वें निकल जाती हैं टीर सच एज एज एंजल्स वीप पस्ट फॉर्थ एट लास्ट कि और यह जो फेंट्स कोडेशन है कि जो फेमस लाइन यह कॉनसी पोएम की रही है यह फ्रेंट्स रही है प्रदाइज लास्ट की स्टीयर्स सुच आज एंजल्ट वीप यह फ्रेंट्स पैरडाइज लास्ट की और कौन कहता है इस lines को यह कहता है friends यहां जो यह line है चुर्में यहां describe करती है Lucifer और उसकी जो fallen army है angels की उसको यह describe करती है चलिए लिख देता हूं मैं यहां भी and his army of fallen angels. Clear friends, actually what happens in this story? I will tell you to tell you. So, Lucifer, when he comes to hell, when he comes to hell, he comes to 9 days. 9 days, he comes to hell. Now, when he comes to hell, Lucifer and his other angels, he comes to hell, he comes to hell. But then Lucifer, he comes to hell, smiling شروع کردیتا ہے. اور جب smiling شروع کردیتا ہے, تو smiling کے ساتھ جو باقی angels تھے, وہ بھی خوش ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور تب کہیں جا کر, ایک وہ hell میں ہی, کیا کرتے ہیں, molted silver لاتے ہیں, pink liui silver لاتے ہیں, اور gold لاتے ہیں. اور اس سے وہ ایک palace تیار کرتے ہیں, کہاں hell میں. اور اس palace کو, وہ جو palace ہے, وہ Lucifer اور fallen angels تیار کردیتے ہیں, اور کیول ایک گھنٹے میں اس palace کو تیار کردیتے ہیں. اور اس palace کا, اس محل کا جو نام ہوتا ہے, وہ کیا ہوتا ہے, friends, pandemonium. pandemonium, جو word بار بار آیا ہے, اس میں, کس میں, friends, پیڈائی lost میں, وہ کیا ہے pandemonium? وہ یہی palace ہے. جو hell میں تیار کیا جاتا ہے, Lucifer, اور باقی اس کی آرمی ہے, fallen angels کی, اس کے دوارا. یہ گھنٹے میں تیار کیا جاتا ہے, کس سے تیار کیا جاتا ہے? fallen, sorry, melton, silver سے, اور gold سے. تو, کیسیشن یہاں کے تیار ہو گئے, tears such as angels, weep, اس quotation کے ساتھ. بات کلیر ہو گئی, I think, لکھنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. friends, melton کے لیے, ایک line کہی جاتی ہے, کہ milton was a puritan. کہ milton ایک puritan تھا. اب puritan تھا, یہ word آپ نے بار بار سنا ہوگا, کہ milton puritan تھا, puritan تھا, puritan تھا. لیکن, کیا آپ اس word کا meaning جانتے ہیں, puritan کا? چلیے جانتے ہیں, بہت اچھی بات ہیں, نہیں جانتے ہیں, تو آج میں آپ کو پیلے کر دیتا ہوں. puritan کیا ہے, friends. देखी, जो वहाँ जो church है, England में church थी, उसके दो group थे. दो तरह की विचारधारा वहाँ थी, एक तो थी protestant, protestant, और एक ते friends catholic, protestant and catholic. ये दो विचारधारा ये वहाँ पर थी, church में, तो जो प्रोटेस्टेंट किरिष्टियन religious community है, प्रोटेस्टेंट जो religious community है church की, वो puritan कहीं जाती है. अब puritan word कहां से आया, क्या meaning है इसका? वो ये मानते थे, जो established church है England में, उनको एक reformation की जरूँत है, उनको एक purify होने की जरूँत है, means उनको शुद होने की जरूँत है, कि उनमें corruption हो गया, वह सारी चीज़े ऐसी हैं, जिनमें बदलाब होना चाहिए. तो वो क्या चाहते थे? They wanted to purify the church, वो church को purify करना चाहते थे. और उस church को purify करना चाहते थे, उस purify से ही यहाँ word मिल गया puritans. बात के लिए हो गई? अब actual में वो यह चाहते थे, कि जो church है, वो उसमें और ज्यादे protestant हो जाए, और less catholic हो जाए. Clear? और वो actual में जो protestant चाहते थे, वो church की सुद्धी चाहते थे, और less catholic, वो उसको चाहते थे. Less catholic, catholic क्या थे, वो traditionally थे, वो वहाँ कोई संसुधन church में कोई information वो नहीं चाहते थे. Clear? और जो यह puritans थे, यह puritans जो Charles I था, Charles I के reign में रही है, puritans, बात clear है? और Milton भी एक puritans थे. तो यह word आपको clear हुआ, अब शायद आप कभी puritans को ना भूले. Clear, friends? चलिए. एक और quotation ले लेते हैं, Nothing is here for tears. यहाँ आशू के लिए कोई काम नहीं है. Nothing to fail. Nothing is here for tears. Nothing to fail. और यह लाइन कहां से ले गई है? यह लाइन देखे, यह भी लाइन सेंसन से ले गई है. सेंसन एकोनेस. बात के लिए, friends, तो चलिए. रोट कर ली जगा. मिलिटर एक्शुल में क्या चाहते थे, friends? वो इंडिविजुलिजुलिजम के सपोर्ड पर थे. तो मिलिटर शीम्स टू बी चैंपियनिंग देखाव इंडिविजुलिजुलिजुलिज्म. और वो किस में चाहते थे? वो पैड़ाई लॉस्ट में ये विचार धारा उनकी प्रतीत होती है. और इसी के साथ साथ जो पैड़ाई लॉस्ट है, वो रिप्रेजेंट करता है, friends, फेड़ाम ओफ विल को. प्रिड़ाम ओफ विल और इंडिविजुलिज्म ये जो दो विचार धाराै, पैड़ाई लॉस्ट में आपको दिखाई देती है. इंडिविजुलिजुलिज्म. एंड फ्रीड़ाम ओव. विल. ये दो विचार धाराय आपको कहा दिखाई देती है? और रिप्रिजेंटेड इन स्वारी नॉट आर यहां लिके फ्रेंट्स वर रिप्रिजेंटेड इन पैडाइस लास्ट बत क्लियर हो गई है मिल्टन लेफ्ट ए हाई रोड बिहाइंड हिम किसी ने कमेंट किया है कि मिल्टन ने तो अपने पीछे एक हाई रोड एक बहुत बूचा मार्व छोड़ दिया है बट बिफोर हिम बिफोर हिम ही फाउंड नथिंग बट जंगल एंड पाल्स फायर लेकिन मिल्टन से पहले तो वहाँ कुछ नहीं था केबल जंगल था और क्या थी फ्रेंट्स फाल्स फायर थी मिल्टन ने उसके बाद क्या छोड़ दिया एक हाई रोड अपने पीछे छोड़ दी और ये रेले रहे हैं किटिक रेले का एक कमेंट मिल्टन लेफ्ट एक हाई रोड बहाइंड ही मिल्टन ने पीछे एक हाई रोड एक उचा मार्क इस्थापित किया बड बिफोर हिम ही फाउंड नथिंग वर्ट लेकिन उससे पहले उन्हें कुछ नहीं मिला वर्ट जंगल एंड पाल्स फायर क्लियर होगी बाद प्रेंट्स कमेंट क्लियर हुआ आपको क्या कमेंट कहा है और यह किसने कहा है रह ले चलिए रहले ने मिल्टन के जो स्टाइल है मिल्टन का उसको भी डिस्काइब क्या है उसको उन्होंने कहा है कि सेटन ब्रॉकेट स्टिफ विद गॉर्ट यह सेटन का सेटन जानते हैं सेटन क्या होता है अब इस सेटन में और सेटा जो सेटान है आपका सेटन उसमें कंफ्यूज मत होना यह सेटन है रेले ने मिल्टन के स्टाइल को कहा है चलिए बात कर लेते हैं पहले में लिख देता हूं में इसको कि मिल्टन स्टाइल को क्या कहा है रहले ने असेटन ब्रॉकेट कि एक एक कपड़ा होता है सेटन जिसे हम हिंदी में साटन कहते हैं साटन साटन कपड़ा होता है असेटन ब्रॉकेट और ब्रॉकेट का मतलब होता है फ्रेंड्स वोवन जो बुना हुआ है बना हुआ है वोवन स्टिफ विद गोल्ड गोल्ट, जो किसे बुना हुआ है, जो गोल्ड से बुना हुआ है, ये मिल्टन पे comment किया उन्होंने, a certain brocade stiff with gold, do Dr. Johnson तहीं, Dr. Johnson ने भी एक comment किया मिल्टन पे, उन्होंने कहा कि मिल्टन wrote no language, कि मिल्टन ने कोई language ही नहीं लिखी, क्लियर ध्र जॉन्स मिल्टन रोट नॉन्स कि लिए फेंट्स हम सीख रहे हैं जॉन मिल्टन को जोन मिल्टन पर हम इंपॉर्टन किशन्स डिसकस करते आ पिछले तू प्रिवियस लेक्चर में हमने भी पॉइंट वाइज जोन मिल्टन को डिसकस किया था उसी स्रीच को हम आगे बढ़ाते हैं कुछ और इंपॉर्डन किशन्स हमें जॉन मिल्टन पर मिले हैं उनको आज हम पढ़ेंगे और आज का लेक्चर जॉन मिल्टन पर हमार लास्ट लेक्चर होगा काफी वाइड रेंज हमने जॉन मिल्टन की कवर की है और आई होब कि अब जो आपका एक्जाम है जो भी कम्टिटिव एक्जाम में आप बैठने जा रहे हैं टीचर के लिए उसमें जो जॉन मिल्टन है इस पूरे वीडियो लेक्चर से आपको कु सुपीरियर तो इस गॉड कि मिल्टन के जो डेवल है वो उसकी जो देवता है उसका जो गॉड है उससे बैटर रहे हैं कौन डेवल क्लियर फ्रेंट्स तो चलिए नोट कर लेते हैं मिल्टन से डेवल एज़े मोरल बीइंग इस पार सुपीरियर कि मिल्टन के जो डेवल है उसका जो मोरल बीइंग को अगर देखें नैतिक रूप से इस पार सुपीरियर तो इस गॉट यह किसका रिवार्ट के फ्रेंट्स यह है है पार देखें 1659 में जब रेस्टोरेशन हो गया और किसका रेस्टोरेशन हो गया चाल सेकंड का तो चाल सेकंड के रेस्टोरेशन के बाद जो जॉन मिल्टन थी उनको अरेस्ट कर लिया गया और उनको लगभग टू मंग्स के लिए उनको इंप्रिजन कर दिया गया दो महिने के लिए कैद में डाल दिया इसके पीछे बजह भी बता दूमें क्या थी मिल्टन ने जब चाल्स फस्ट को एग्जीक्यूट कर दिया था तो उस एग्जीक्यूशन को मिल्टन ने जस्टिफाई किया है मिल्टन ने कहा कि वो जो एग्जीक्यूशन था चाल्स फस्ट को जो मार दिया था वो सही था और जब किसी राजा की हत्या पर आप रिमार्क कर रहे हो कि वो सही था तो अब उसका जो डिसेंडेंट आया चाल सेकंड जब गद्धी पर आया तो चाल सेकंड ने उठा के वेल्टन को इंपरिजन कर दिया कि लियर फ्रेंट तो परिंट बनता है कि आफर दार्श्रेशन अफ चाल सेकंड अब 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 मेरिटन वॉज अरेस्ट अब अब एंड इंप्रीजंड पॉर अबाउट तू माद्स अब जो ओवर ओल अगर हीरो की हम बात करते हैं परडाइज लॉस्ट के तो उसका हीरो कौन है प्रेंट्स उसका हीरो निकल कर आता है एडम क्योंकि जो सैटन है वो बुराई का प्रतीक है और जो बुराई का प्रतीक है वो कभी भी किसी भी बुक का ये किसी एपिक का हीरो नहीं हो सकता लेकिन अगर हम पर्टिकुलर बुक फस्ट की बात करते हैं तो उसका जो हीरो निकल कर आता ह तो we can say Saturn is the hero, parodise lost, book first. परदाइज लॉस्ट बुक फस्ट का हीरो सैटन का जो डूरेशन रहा है मिल्टन की जो एज रही है उसमें थीरी काइड्स के पोइट्स वहां रहे तो मेटाफिजिकल रहे मेटाफिजिकल के सबस्द कैवेलियर रहे और प्यूरिटन रहे क्लियर तो एक विश्टन में बन जाता है कि यवार कि दूरिंग दा इस अप मिल्ट तो मेल्टन थे वर तो मेल्टन की तो मेल्टन की दो मेल्टन की देंग उनद्टन थे दिस अवाइजिकल चूवेलियर पूतन. बात के लिए रहा फ्रेंट्स इसके अलावा फ्रेंट्स एक पिछले वीडियो रेक्चर में जो इससे पहला था इससे पहला वाला जो लेक्चर था हमारा इंपॉर्डन किस्ट्स का उसमें एक सोनेट रही है विलियम जॉन मिल्टन की मी थौट आइसा माई लेट ऐस पाल सेंट तो उसको लिखते हैं वहां बता गया था कि जो डिस्क्राइब करती है यह सेलिबरेट मिल्टन यहां करते हैं स्वेथों करते है लेकिन भाइस सेकंड वाइफ का जो नाम मैं लिख गया था वह लिख गया था जो में थर्ड वाइफ है लिजबर नंसल लिख दिया था मैने तो उसको आप ठीक कर लें वह कैथरीन बुड़कोग एंड तो कैथरीन बुड़कोग थी फस थी मेरी पावल स जो फिर्ट थी वो थी Elisabeth Minsar तो फेंट तो स्कोंट ठीक कर ले एक हाला कि मैंने नीचे जो कमेंट सेक्षन होता है उसमें कमेंट भी मैंने पिनफ दिया है तो आप चाहे तो वहां भी उसको देख सकते, उसको आप करें टाये पड़ेए क्लियर आफ प्लेर्स और बिलक। अवेर होके किशिक्षके में आपको डाओट होता है एंस सीधा मुझे को कर्ूरीजीए और उसको आपको बिलकुल उसका जो जस्टिफिकेशन है जो वह आपको आहां मिलेगा चलिए फिर्ट्स एक और सौनेट रही है सौनेट का टाइतल है फिर्ट्स आन सेखस्पीर की बात करे सो वह वहां मिल्टन की फ़स्ट पॉलिज पोयम थी जो इनोनीमस ली पॉलिश हुई उनीमसी का मतभ़ों फिर्ट्स गुम नाम रूप से टाइटल जो औथर का नाम था व उसमें मिल्टन की एक पॉयम पब्लिश हुए और वो थी और शेक्ष्पियर क्लियर फ्रेंट्स तो नोट कर लेते हैं इस पॉयंट को भी और शेक्ष्पियर मिल्टन्स फर्स्ट पब्लिश पॉयम और कब पब्लिश हुई फ्रेंट्स यह जो कहां पब्लिश हुई यह आयस एक्ष्पियर का जो सेकंड फोलियो था उसमें अपियर हुई कि अधिर सेकंड फोलियो फास्ट फोलियो यह शेक्ष्पियर अपिस तार्ट करने जा रहे हैं और और उसमें हम बात करेंगे और फ्रेंड्स कुछ को फ्रेंड से उनके से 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 थे कि हमें गालजवर्दी शुरू कर देना चाहिए विलियम शिक्ष्पीर है उसको सुरू कर देना चाहिए कि देखे एक्षुल में अभी तप जो हमें पढ़ा है लिटरिचर के नाम पे वह कॉमन मैटीरियल हम पढ़ते आ तो प्रेंस ऐसे बैटर यह रहेगा कि हम अगर जोन गालशवर्दी-टी जगां मिल्टन ले तो उस वी विलियम सिक्षपीर ले ले तो वह रहेगा बैटर इसेंस में रहेगा कि हमें के लिए वाईड रेंज पढ़नी पढ़ेगी और सबसे ज्यादा कि श्रम्सकर एक जाम मे सबसे डिफिकल्ट राइटर है लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट भी है और अगर हम गाल्सवर्दी की बात करें तो बहुत ज्यादा गाल्सवर्दी में पढ़ने हो नहीं है मुश्किल से मैं समझता हूं चार या पांस लेक्चर मेरे तंच से छोटा ही वह था है तो ड़सेंट बेंटर लेकिन अगर हम शिक्ष्पियर को सुरू करते हैं तो इसमें में टाइम भी जाएगा एनरजी भी हमारी लगने वाली है और बड़ा इंपॉर्टेंट भी है तो क्यों ना हम विलियम शिक्ष्पियर को सुरू कर ले तो इसके बाद जो नेक्स लेक्चर आएगा वह हम विलियम शिक्ष्पियर के शुकू करेंगे ठीक है और जो कीजीटी एस्पाइरंट है उनके लिए हैं यह तो कॉमन आथर है हमारा और कुछ जो जल्दी ही चैनल पर डालने वाला हूं उसमें भी आप बने रहीएगा क्लियर फेंस चलिए इसको नोट कर लीजेगा फिर लागे बढ़ते हैं और वाट मीट्स माई शेक्ष्पियर और इस ऑनर बोन्स द लेवर ओफ इस इन पाइल स्टोंस बड़ी फेमस लाइन है और बड़ी इंपोर्टन लाइन है और कौन सी पोएम की अभी मैं बताने वाला हूं वाट मीट्स माई शेक्ष्पियर वाट मीट्स माई शेक्ष्पियर और इस अनर बोन्स लेवर और इस इन पाइल सोंस लेवर और इस इन पाइल स्टोंस अफिव देखे क्या कह दिया आएं जॉन मिल्टन ने वह कह रहे हैं वोट नीड्स माई शेक्ष्पियर और इस ओनल बोन्स ऑनलबोन्स की संवां के लिए जो मेरा शेक्ष्पियर उसको क्या चाहिए उसको किस चीज की आवश्रकता है संवां के लिए कि जो ये पक्थरों का ढेर है इसके नीचे क्या है जो एक एज है एक यूग है उस यूग की जो मेहनत है वो इन पक्थरों के नीचे लेटी हुई है मेंस वो उनके सम्वान के लिए यहां जोन विल्टन ने यह बात कही है और कौन सी पेड़ पोएम में कही है जिसकी अभी हम बात कर रहे थे ओन सिक्षपीर और सिक्षपीर की यह लाइन है तिलियर भी बात दियर सन अव मेंमरी ग्रेट एयर ऑफ पेम वोट नीडिस्ट दाव सच वीक विटनेस अब दाय नेम यह दूसरी यह दूसरी लाइन है जो इसी पोएम से लिए गई है दियर सन अव मेंमरी देखिए एक क्या वत आया है इन्होंने शिक्षपीर को का है डियर सन अव मेंमरी की जो मेंमरी है जो समर्ती है जो यादगार है उसका प्रेट बेटा ग्रेट एयर ऑफ फेम और जो प्रसिद्धी है, प्रसिद्धी का बढा उत्रादिकारी महार!! उत्रादिकारी किसका प्रसिद्धी का, कला हुई यानि वो dear son of memory smiarti का बेटा है और उत्रादिकारी है प्रसिद्धी का, कला है बात S investigation? What needest thou such weak?? What needest thou? आपको किस चीज किया आउश रखता है? Thou such weak witness of thy name. What needest thou such weak witness of thy name की जो तुम्हारा नाम है, उसके तो क्या है सब? Weak witness है. एक कमजोर एक witness है. क्लिएर है बात फ्रेंट्स? और ये लाइन भी जो है वो कौन से एक्षपियर की है? बात क्लिएर होगी फ्रेंट्स? चलिए अब आगे हम बात करते हैं. His state is kingly thousands at his bidding speed and post all land and ocean without rest. They also serve whom only stand and await. Friends, बड़ी famous line रही है और आप जानते भी हैं. Intermediate में आपकी poem पर लगी हुई है. On his blindness उससे ली गई हैं. तो important line है, चलिए शेयर कर लेते हैं. इसकी starting line तो है कि When I saw how my light is spent and before half my days. Friends, हलाकि पूरी poem ही important है. और मेरी सलह है कि आप इस poem को एक बार जिरूर पढ़ें completely. फिर भी दो line यहां में important वो लिख देता हूँ. His state is kingly. Thousand at his bidding speed. Thousand at his bidding speed. His state is kingly की जो उसका राज्य है, वो एक राज्य के राज्य के शमाल है. किसका? इश्वर का. God की यह बात कर रही है, चल रही है कि वो तो एक kingly है, वो तो एक राज्य है. Thousand at his bidding speed. कि उनकी जो आदेश होता है, उनकी जो इच्छा होती है, उस पर तो जो हजारो है, वो दोड़ पड़ते हैं. हजारो देव दो इश्वर की आग्या का पालन करने के लिए दोड़ पड़ते हैं. और पूस्ट और लेंड और ओशियन विदाओ रेस्ट. और पूस्ट और लेंड और ओशियन विदाओ रेस्ट. और वो कहां दोड़ जाते हैं, वो लेंड पर और ओशियन में बिना रुके, बिना थके वो दोड़ते रहते हैं. और इसके बाद एक सबसे लास्ट की जो लाइन हैं, बड़ी इंपॉर्टन लाइन हैं, और एवन वो एक प्रोवर्ब भी बन गई हैं आज के टाइम में, वो है कि दे आल्सो सौव भू, अनली स्टेंड और वेट. और यह किसकी लाइन हैं, फ्रेंट्स, ओन हीज, ब्लाइन्डनेस. बाद क्लियर होगई हैं, और लास्ट लाइन में ओथर ने कहा हैं कि दे ओल्सो सौव की इश्वर के वो भी सेवक होते हैं और वो भी उत्रे ही बड़े सेवक होते हैं जो लाइन में खड़े हुए हैं और अपणी बारी आने का इंतजार कर रहे हैं. में सबको इश्वर का आदेश नहीं मिलता इश्वर का आदेश तो बड़े ही विल्ले लोगों को मिलता है बड़े ही यूनीक लोग होते हैं जिनको इश्वर का आदेश मिलता है और सबको आदेश नहीं मिलता इश्वर के आदेश को पाने के लिए लोग खड़े हुए और व पिरिएड पर एक रिवात किया है उन्होंने कहा है कि अनॉबल एंड प्यूसेंट नेशन राउजिंग हरसेल्फ लाइक के स्ट्रॉंग में आफ्टर स्लीप एंड शेकिंग हर इन्विजर्वल लॉक्स की जो एलिजबेथन एज है एलिजबेथन चली लिख लेता हूं पहले उसके बाद आपको समझ्द निवासा नहीं रहेगी इंड से जवाउट एलिजबेथन पिरियर्ट क्या कह रहें एलिजबेथन एज एज को कह रहें अनॉबल एंड प्यूसेंट नेशन कि एक नॉबल नॉबल जानते हैं आप नॉबल कहते हैं खुलीन को और ऑफ हाई कॉरिटी ऑफ हाई लवल एंड प्यूसेंट नेशन इस वर्ड को देख लेना पर बड़ा अच्छा वर्ड है प्यूसेंट और प्यूसेंट कहते हैं स्ट्रॉंग को यानि शक्ति शाली को प्यूसेंट नेशन राउजिंग हरसल्फ कि जो उठा है कैसे उठ रहा है हरसल्फ लाइक स्ट्रोंग मैन आफ्टर स्लीप कि ऐसे उठ रहा है जैसे कि एक शक्तिशाली आदमी सोने के बाद उठता है और अपने जो इन्विजबल लॉक्स हैं जो अद्रश्ची अपने बाल हैं उसको वो लहरा ना है कि इसका रिमार के यह मिल्टन का है अलिजाबेटन के बारे के लिए फ्रेंट्स कि एक और कोटेशन मुझे याद आती है कि फैल राउंड दा पाद मेंटन इन दा हैंट दा तिंग विकेम अ ट्रॉम्पेट अब ट्रॉम्पेट के नाम आपको इस्ट्राइक हो रहा होगा कि यह कौन सी पॉयंसे लाइन ली गई है कि मिल्टन के रास्ते के चारो ओर इन इस हैंट दा थिंग विकेम अप्रॉम्पेट और मिल्टन के हाथ में दा थिंग है कि भी केम ओर ट्रॉम्पेट अब दीखें यह जो बात हो रही है इस दथिंग की यह दथिंग क्या है क्या आप बता सकते हैं मुझे दथिंग क्या है जो दथिंग है वो है फ्रेंट सॉनेट, सॉनेट के लिए मिल्टन ने ये वर्ड यूज लिया है, दाधिंग, यानि सॉनेट, और बिकीम और ट्रिंपट, ट्रंपट कीसे कहते हैं, फ्रेंट कहते हैं तुरही को, clear, जो बजाने के काम आती है, ट्रंपट उसको कहा जाता है, तो ये जो लाइ और ये लाइन किसकी है, इसको नौट दा सॉनेट, इसको नौट दा सॉनेट, और ये किसकी पोएम है, इस पोएम में, इस सॉनेट में, जो विलियम वर्सवर्थ हैं, विलियम वर्सवर्थ कहा रहे हैं कि इसको नौट दा सॉनेट, कि सॉनेट को बुरा भला मत कहो, यह वूस्तु है, जिसससे, यह वो चावी है, जिससे, विल्यम शिक्षपीर का जो हाल है, वो उनलग हुआता, उसको हम सिक्षपीर में डिसकस करेंगे, फिलाल हम इतना ही ले ले लेते हैं, इसको नुट् le tanta sonnette और यह किसकी sonnette पोएम है, विलियम वर्ष वर्ष की, क्लियर होबी, फ्रेंट्स ? मिल्टन दाव सुदस्त वी लिविंग आट इस हार, इंगलेंड है नीड अग दी, शी इस फैन अफ स्टेगनेंट वाटर्स, मिल्टन दाव सुदस्त वी लिविंग आट इस हार, यह कौन सी पोएम की लाइन है, Milton, thou shouldst add this hour, कि Milton तुम्हें तो इस समय जिन्दा रहना चाहिए था, England hath need of thee, और England को तुम्हारी आवश रखता है, she is a fan, और fan किसे कहते हैं, friends fan कहते हैं, जहाग को, जब आप कपड़े दोते हैं, सर्फ डालते हैं, साबून डालते हैं, तो जहाग आ जाते हैं, उसको हम कहते हैं, she is a fan of stagnant waters, कह रहे हैं कि वो तो जो ठैरा हुआ पानी है, उस ठैरे हुए पानी में जो ये इंगलेंड है, वो एक fan बन गया है, वो तो जहाग उसमें ठैरे हुए पानी में आ गया है, means वो गंदा अब हो गया है, और Milton, तुम्हे तो इस समय जिन्दा रहना चाहिए था, क्लियर फेंड्स और कौन सी पोएम की है, टुमिल्टन एटीन जिरो टू बाई विलियम वर्सवर्थ, एक दो पोटिशन इस पोएम की पहले डिस्कस कर दी थी, और ये जो थी ये अब यहां आ रही है, क्लियर फेंड्स, I hope मजा आ रहा होगा पढ़ने में, चलिए नोट करते हैं, चलिए आगे बात करते हैं, कि सोचिए बताईए मुझे, ओर राइज असब, हमें उपर उठा लो, ओर राइज असब, रिटर्न टू अस अगें, और हमें लोटा दो, क्या लोटा दो फेंड्स, कह रहे हैं, कि हम स्वार्थी लोगें, हमें उपर उठा दो, और हमें उने लोटा दो, और क्या लोटा दो, और हमें क्या दे दो, and give us manners, वर्च्यू, फ्रीडम, पावर, और हमें दे दो, मैनर्स, हमें मैनर्स दे दो, clear, वर्च्यू दे दो, वर्च्यू किसे कहते हैं, फ्रीडम को, गुण को, इसके साथ क्या दे दो, फ्रीडम दे दो, और हमें पावर दे दो, आजादी दे दो, और हमें शक्ति दे दो, कितनी important बात यहां कह दी है और किस ने कह दी है यह Milton के लिए कह दी गई है और किस ने कही है विलियम बर्सवर्थ ने वो जब memorate कर रहे हैं memorate करते हुए वो कह रहे हैं कि Milton तुम्हें तो इस समय जिन्दा रहना चाहिए किलेश रखिसर ही तो सौनट तुमिल्टन है एटीन जीरो तू आपिव स aucun हमय कि गई को कहा जाता है कि यह आस तो शूसर और इस स्पांसर का विए पोटिकल सन पॉइटिकल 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 सब्सक्राइब बात के लिए हो गई है स्पेंसर को अपना गुरु मानते थे लॉंगिनस से प्रभावित थे लॉंगिनस को मॉडल मान के उन्होंने लेखा अगे फिर्ट जो टैनिसन रहे हैं अफ्र लॉड टैनिसन तैनिसन ने जो तरफ़ यह प्रितर्स पहसे चीजों ई यह से जो सुनार होता है वह किसी भी चीज घिसके पता लगा लिता है यह ज़ह और और फोर्वट सब्सक्राइए कि नहीं क्लें बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स देखिए एक और बड़ी इंपॉर्टन कोटिशन आती है कि फॉर बुक्स आर नौट अबसल्यूटली डैट थी कि जो बुक्स है वो पूरी तरह से मृत वस्तु नहीं होती है वो अपने आप में क्या रखती है जो जीवन की पोटेंशी यह जीवन की जो उड़जा है वो अपने आप में वो रखती है कि लिए फ्रेंड्स यह कहा है जो अन मिल्टन ने कहा है और बुक्स आर नौट अबसल्यूटली डैट थिंस कि जो पुस्तके हैं वो पूरी तरह से डैट थिंस नहीं होती बट लू कंटेंड आ लेकिन वो रखती है क्या रखती है फ्रेंड्स अब पोटेंशी ओप लाइव इन दैंड़ क्लियर है इतनी प्यारी लाइन कह दी और कहां कह दी फ्रेंड्स यह एरियो पैजेटिका में जान मिल्टन ने कही है एलियो पैजिटी कहा जी हाँ जिसमें वो लाइसेंसिंग एक्ट का विरोध करते हैं और जो फ्रीडम प्रेस से उसकी बात करते हैं बुक्स पे जो बैन था पब्लिशिंग पे जो बैन था उसको हटाने की भाग करते हैं तो वहीं वह important बात यह कहते हैं कि लिए फ्रेंट्स एक बुक रही है लाइफ ऑफ मिल्टन वह किसने लिखी फ्रेंट्स लाइफ ऑफ मिल्टन वह रिटन बाई सेमॉल जॉन्स न देखें सेमॉल जॉन्सन एक्च्वर में ओथर रहे हैं एक किटीक रहे हैं और सेमॉल जॉन्सन ने लाइफ ऑफ ऑफ और उन्होंने जो 52 нет वावण रैटर्स थे वावण पोएट्स थें जिनकी उन्होंने लाइफ हू लिखा है के लिए फ्रेंट्स तो उसमें मिल्टन की life भी उन्होंने लिखी तो life of Milton written by Samuel Johnson और you can say Samuel Johnson को Dr. Johnson भी कहा जाता है इसमें आप confused मत होना क्योंकि Johnson दो रहे हैं लिटेचर में एक Ben Johnson रहे हैं जो Shakespeare के contemporary थे और दूसरे हैं ये बड़े critique Dr. Johnson या जिनको Samuel Johnson भी कहा जाता है चलिए और कुछ important quotation समने लिए है जोन मिल्टन से ही एक जगह उन्होंने कहा है कि all men naturally were born free कि सभी व्यक्ति प्राकर्टिक रूप से स्वारतंत्र पैता होते हैं और मैं नेचरली वर बार्ण प्रिए कि और मैं नेचरली कि वर बॉर्ण प्री इससा भी व्यक्ति प्राकर्टिक रूप से पैदा होते हैं टैन्यूर ओफ किंग्स एंड मैजिस्ट्रेट चो पैंप्लेट रहा है उससे लाइन दी गई है यह quotation वहीं कहा है जोन मिल्टन ने कि टैन्यूर ओफ किंग्स एंड मैजिस्ट्रेट इस लिए नहीं है पात पीस है थ हर विक्ट्रीज नो लेस रिनाउंड देन वाट कि जो पीस होती है है थ हर विक्ट्रीज पीस की जो विक्ट्रीज होती है पीस की जो विजय होती है जो पीशे शान्ती की जो विजय होती है नो लेस रिनाउंड देन वाट वो युद्ध की जो विजय है उससे कम परसिद्धी वाली नहीं होती और इन लेटर टू क्रमबल को एक लेटर लिक रहे थे और उस लेटर में इन्होंने ये बात करी है इन लेटर टू क्रमबल बात क्लिया रहे फ्रेंड्स चलिए आगे हम बात कर लेते हैं इसके अलावा एक जगा इन्होंने कहाया कि fame is no plant की जो प्रसिद्धी है वो एक प्लांट नहीं होती जो नश्वर मिट्टी में पैदा होता है प्रसिद्धी ऐसा कोई प्लांट नहीं होती कोई पोधा नहीं होती fame is no plant कि प्रसिद्धी ऐसा पोधा नहीं होती डेट ग्रोज और मॉल्टन सॉइल कि जो नश्वर मिट्टी में जन्म लेता है बात करिया रफेंट्स यानि प्रसिद्धी कोई पोधे के समान नहीं है जो महा मिट्टी है मिट्टी में जन्म जिसने ले लिया और यह कहां कहा है उन्होंने लाइसी डास में यह कि मेरा जो उठना है वो तुमारा पतन है एंड माई प्रमोशन विल भी दाइट शक्षन और अगर मेरा प्रमोशन हुआ मैं उपर उठ गया तो तुमारा विनाश हो जाएगा बड़ी अच्छी लाइन लगी माई राइजिंग इस दाइफाल कि मेरा उपर उठना ही तुमारा पतन है एंड माई प्रमोशन विल भी दाइडेश्रिक्षन और मेरा प्रमोशन जो है वो क्या होगा मैं अगर उपर उठ गया वो तो तुमारा क्या हो जाएगा डेस्ट्रेक्षन हो जाएगा तो यह लाइन कहां से ली गई है यह एक्चल में जो जीजस है वो कह रहे हैं सैटन से इन बुक थार्ड भुक थार्ड में कह रहे हैं कौन कह रहे हैं जीजस कह रहे हैं किस से कह रहे हैं फ्रेंस सेटन से कह रहे हैं और कौन सी बुक की कौन सी बुक थर्ड में कह रहे हैं पैराडाइज रिगेंड की कि अधियर फ्रेंट्स बाद समय माई कि फ्रीली वी सौब डिकाज वी फ्रीली लग और ये भी बड़ी इंपोर्टन लाइन है हम स्वतन्त रूप से सेवा करते हैं विकाज वी फ्रीली लग क्योंकि जो हमाना प्रेम है वही वही स्वतन्त है प्रेंट्स यह लाइन रही है यह पर डाइज लास्ट की लाइन है और एक करेक्टर है वहां रफेल रफेल इस लाइन को कहता है है अधर क्लियर हो गई है तो तो फ्रेंट्स लेक्चर काफी लेंदी हो रहा है चलिए लेक्चर तो लेंदी हो रहा मेंटर और फ्रेंगा अगर हम वास्ता पे तैयारी करना चाहते हैं और रियल हम तैयारी कर रहे हैं तो जितनी वे पॉइंट्स यहां बताये जाते हैं वीडियो लेक्चर में एक पॉइंट आप ध्यान से सुनते चलिएगा याद गर दे चलिएगा क्योंकि यही पॉइंट्स यही कुश्शन्स आपको एक्जाम में मिलेंगे और वहां सलेक्शन दिलाने वाले हैं यही आपके लाइफ का एक लबल करा दूगा और उसके बाद ने लेक्शन से हम स्टार्ट करते हैं का यहनी कल से स्टार्ट करते हैं विल्यम शिख्षपीयर को तो तैयारी बढ़िए कर लीजिए बढ़ने के लिए तैयार हो जाएएगा चलिए फिर्टिब्स आप चैनल सब्सक्राइब नहीं कर झाल झाल